मुझे ऐसा लगता है कि tawaif या सेक्स वर्कर जो भी है, एक ऐसा तबका है जिसको सामने से तो हर आदमी ये कहता है कि इनका, इनको खत्म कर देना चाहिए, और पर्दे के पीछे या अंधेरे में यही कहता है कि इनको चलते देना चाहिए।
<laughs> अब देखिए, मैं बताऊँ, बहुत सारे ऐसे संगठन हैं जिन्होंने इनको मतलब इनके लिए आश्रम वगैरह कुछ बना दिए, लेकिन अब वो हुआ क्या कि वो ऐसे जो आश्रम थे या ऐसे जो जगह बनाई गई, वो खुद ही इस चीज़ के अड्डे बन गए। लोग क्या कर रहे थे कि उद्धार के नाम पर इनका अपना हित साध रहे थे कि इससे हमें इनकम होगी।
शोषण कर रहे। हम्म।
भाई पहले तो ये डायरेक्ट लोग कंटेक्ट कर रहे थे, अब हमारे थ्रू आएँगे तो हमें डिस्काउंट मिलेगी भी।
अब हम बीच में आ गए। सर आप ये बात सही कह रहे हैं, क्योंकि मैं जो हम मुगल की बात करते हैं तो मुगल शासक जहाँ भी जिस भी राज्य को जीत लेते थे वहाँ पर रेप करना, महिलाओं पर शोषण करना सुनने में आता था। लेकिन अंग्रेजों में एक बात खास थी कि ये बातें या तो होती नहीं थी या हो सकता है कि उसको दस्तावेजों में नोट नहीं किया गया है। अंग्रेज इस बात का बहुत ख्याल रखते थे कि प्रोस्टिट्यूट या सेक्स वर्कर या तवायफों के थ्रू सेक्स की बीमारियाँ नहीं फैलनी चाहिए, इसलिए वो उनका प्रॉपर टेस्ट करवाया करते थे, जांच करवाया करते थे। और उसके बाद जो मोहल्ले हुआ करते थे, जो तवायफों के मोहल्ले हुआ करते थे, उसमें जो tawaif सेक्सुअली ट्रांसमिटिंग डिजीज फैला सकती थी उनके घर के बाहर रेड लाइट लगा दी जाती थी, लाल बत्ती लगा दी जाती थी, ताकि जो लोग वहां जा रहे हैं उनको पता रहे कि इस वाले कोठे में जाने से बीमारी हो सकती है, फिर भी अगर वो जाते हैं वो उनकी मर्जी है। इसीलिए जो रेड लाइट एरियाज का नाम जो फेमस हुआ वो शायद इसीलिए फेमस हुआ। महात्मा गांधी ने भी तवायफों के लिए कुछ नहीं किया। जब उनको बताया गया कि tawaif जो है वो देश के स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होना चाहती हैं, तो महात्मा गांधी ने बोला कि ये सब कुछ छोड़ के चरखा चलाए। नमस्कार दोस्तों, एक सर्द की सुबह मैं अपने वरांडे में एक लकड़ी का बना हुआ सोफा, जो कि ज़रा कंफर्टेबल नहीं था, आम की लकड़ी का बना हुआ सोफा, उस पर अपनी किताब पढ़ रहा था। पढ़ते हुए मुझे अचानक से आवाज़ आई कि मैं कैसा हूं। मैंने इधर उधर देखा, थोड़ी देर पकाया सा महसूस किया, फिर ध्यान दिया कि वो सोफा मुझसे बात कर रहा था। मैंने झट से उठा और उसको देखा दोबारा, तो वो फिर से बोला कि मैं कैसा हूं। तो मैंने कहा कि यार तुम नर्म तो नहीं हो, तुम्हारी लकड़ी मुझे चुभ रही है, पर साथ इस किताब का है कि मैं उस दर्द को भूल पा रहा हूं। पर वो बोला कि मैं मैं तो मीठा हूं। कुछ देर के लिए मैं फिर सोच में पड़ गया कि सोफा मीठा कैसे हो सकता है। मैंने उससे सवाल किया कि तुम एक सोफा हो, तुम गड़ सकते हो, तुम नरम लग सकते हो, तुम टूट सकते हो, पर तुम मीठे नहीं हो सकते।
तो उस सोफे ने मुझे जवाब दिया उस गर्म सी दोपहर में कि मैं आम की लकड़ी का बना हुआ सोफा हूं। मैं फिर भी समझ नहीं पा रहा था कि वो कहना क्या चाह रहा है। फिर उसने बताया कि चलो मैं तुम्हें अपनी एक कहानी सुनाता हूं। उसने कहा कि कई सालों पहले मैं एक बहुत मीठा आम हुआ करता था और एक बच्चे ने मुझे खाया, मेरी गुठली को चूसा और फिर एक जगह फेंक दिया। फिर कुछ समय बाद बरसात हुई और उस गुठली में से पेड़ निकला। कईयों सालों तक वो पेड़ बड़ा होता रहा, उस घना हुआ, लोगों ने उससे छाएं ली, लोग उस पर बैठे, बच्चे उस पर खेलते रहे, झूले लगाकर उसमें सावन के झूले झूले। और बहुत सालों तक मैंने वहां पे बहुत सारे फल दिए, मीठे मीठे आम के फल दिए जो लोगों ने बहुत खाए। खाते खाते पता नहीं कब ये वक्त आया कि लोगों ने मुझे काटा और मेरी लकड़ी से ये सोफा बना दिया। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ऐसी एक कहानी की। आज हम बोलते हैं प्रोस्टिट्यूट्स, वैश्या, वैश्यालय। पर उनकी शुरुआत कहां से हुई थी? उनकी शुरुआत हुई थी जहां हम बात करते हैं अप्सराओं से, नर्तकियों से, जिनका मकसद, जिनका मोटिव कुछ और हुआ करता था, जो धीरे-धीरे ट्रांसफॉर्म होते हुए, धीरे-धीरे बदलाव लेते हुए आज उस कड़ी पे आ चुकी हैं जहां हम उनको उस नजर से नहीं देखते जिस नजर से शायद उनको देखा जाता था या शायद देखा जाना चाहिए। आज का podcast इसलिए जरूरी है क्योंकि हमारे देश की, हमारी दुनिया की ऐसी रूढ़ियां जो हमको नहीं पता है और जो हमें शायद पता होनी चाहिए कि ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने इस देश के लिए, इस दुनिया के लिए बहुत कुछ किया है, पर क्योंकि उन्होंने ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन ले लिया है कि हम उनको भूल चुके हैं। हम देश के लिए लड़ने वालों को शहीद कहते हैं, उनको महात्मा कहते हैं, उनको देशभक्त कहते हैं, उनको फ्रीडम फाइटर कहते हैं। और वहीं एक तबका जो कि देश के लिए लड़ा, देश के लिए बहुत कुछ किया, उनका शायद नाम लेने में भी कतराते हैं। ऐसी एक किताब मैंने पढ़ी है, Dance To Freedom. ये किताब बात करती है उन नर्तकियों की, उन तवायफों की जिन्होंने देश के लिए बहुत कुछ किया, स्वतंत्रता संग्राम में बहुत कुछ किया और उस स्वतंत्रता संग्राम में ही नहीं, दे, देश के कई सोशल रिफॉर्म्स में काम किया और देश के लिए बहुत कुछ करते हुए इन्होंने नारियों के लिए बहुत कुछ किया। पर कहीं ना कहीं जब वो tawaif ट्रांसफॉर्म होते होते प्रोस्टिट्यूट हो गए हैं तो आज लोग उनका नाम लेने में कतराते हैं। लोग ओटीटी पर बैठ के हीरा मंडी देख सकते हैं, पर हीरा मंडी की छुपी हुई कहानी को पढ़ना नहीं चाहते, उनका नाम लेना नहीं चाहते।
आज हमारे बीच हैं इसी किताब के राइटर मिस्टर A.K. Gandhi. उन्होंने कई पुस्तकें लिखी हैं, पर आज जो हम बात करने वाले हैं उनसे, वो इसी किताब पर बात करने वाले हैं जिसका नाम है Dance To Freedom. और ये डांस वही है जो एक आम, जो एक मीठा सा था, वो ट्रांसफॉर्म होते होते कैसे एक सोफा बन गया। आज की चर्चा बस इसी के ऊपर है। सर नमस्कार, इस शो में Books And Theories podcast में।
थैंक यू सो मच। ये मेरे लिए सम्मान का विषय है कि आपने मुझे आज यहाँ इनवाइट किया है इस पर बात करने के लिए, क्योंकि विषय बहुत ही सेंसिटिव है और सेंसिटिव के साथ-साथ बहुत, अ, नज़दीकी से हमारे कल्चर से जुड़ा हुआ है।
हम्म।
क्योंकि जो तवायफें थी ये हमारे जीवन का अभिन्न भाग थी और इसीलिए ये इस किताब का जो दिमाग में जो आइडिया आया वो इसीलिए आया था।
सर तो शुरुआत से बात करते हैं हम, मगर पहले हम हिस्ट्री की बात करते हैं। जो, जो आज तो हम चलो प्रोस्टिट्यूट बोल देते हैं, कई चीजें लिख दी जाती हैं, बोल दी जाती हैं, पर अगर हम शुरुआत बोलें, जो हमारी मेनका रंभा, जो इंद्र के, अ, समय में जो अप्सराएँ हुआ करती थी, वो नृत्य किया करती थी देवताओं के लिए, उनको देव, देव रूपी वो भी कहा जाता था। तो थोड़ा उनसे शुरुआत करिए सर, मतलब वो क्या थी और अब क्या अंतर है?
देखिए, जो नर्तक नृत्य है वो तो, या नाच जिसे कहेंगे, वो तो हमारी कल्चर का शुरू से भाग रहा है और खाली हमारी कल्चर में नहीं, सभी कल्चर्स में किसी न किसी रूप में जो डांस का महत्व है। और जब हमारे मतलब प्राचीन काल में, एंशिएंट पीरियड में, जो, अ, वेदों में भी उसका वर्णन आता है, जो, अ, हमारी पौराणिक कथाएँ हैं उनमें भी, अ, नाच का वर्णन आता है।
हम्म,
जैसे रामचंद्र जी जब वापस आए तब उन गणिकाओं ने उनका स्वागत किया, तो हमारी रामायण महाभारत में भी इसका वर्णन आता है।
हम्म।
अर्जुन ने स्वयं सीखा डांस।
हाँ।
तो उस समय वो धीरे-धीरे समय के साथ क्या हुआ कि, अ, अ, जो मुख्य रूप से जो नर्तकियाँ थी, जो, अ, क्या कहते हैं, दरबार में, जो राजा के दरबार में जो डांस करती थी उनको राजनर्तकी कहते थे, और जो मंदिर में डांस करती थी वो देवदासी होती थी या, अ, सिंपल नर्तकी के नर्तकी उनको कहते थे।
नृत्य होती।
अब दोनों में अंतर होता था कि जो राजनर्तकी है उसका जो मुख्य पर्पज है वो एंटरटेनमेंट है, या जो आपके यहाँ जो मेहमान आ रहे हैं राजा के यहाँ उसका उनका एंटरटेनमेंट है, या जो फंक्शंस हैं उनमें उनकी भूमिका है।
हम्म।
और जो मंदिर थे हमारे उस समय, वो मंदिर हमारी सोसाइटी को इंटीग्रेटेड रूप से लेते थे, उसके सारे पक्षों का जो मंदिर है वो रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि हमारे जो हिंदू प्राचीन काल में जो मंदिरों का जो महत्व है वो मुख्य रूप से यही है कि वो आपके सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक सभी जो हमारे पक्ष हैं उनका रूप लेते हैं। मतलब कि मंदिर में यदि पूजा होती है तो वहाँ पर सामाजिक कार्य भी होते हैं, वहाँ पे लोगों का जो अर्थव्यवस्था है उनको वहाँ पे बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ पे उनकी अर्थव्यवस्था देखी जाती है, किसानों को ऋण मिलता है, किसानों को भूमि दी जाती है।
हम्म।
तो इस तरह से बहुत सारे काम होते थे।
हम्म।
क्योंकि राजा जब कोई मंदिर बनाता था कोई भी, तो उसके साथ वो जमीन छोड़ता था और वो जमीन है वो उन किसानों को दी जाती थी जो उस मंदिर की सेवा करते थे।
हम्म।
तो इस तरह से एक वो पूरा एक
सामाजिक ढांचा था जो।
सामाजिक होलिस्टिक रूप था उसका वो।
हम्म।
उस होलिस्टिक रूप में गांव के सभी लोग उसमें आ जाते थे। तो इसलिए, और उसमें जो नृत्य नृत्य था, अभी भी आप देख लीजिए साउथ इंडिया में कि जितने भी त्योहार होते हैं उसमें dance तो मस्त है, अवश्य ही होगा dance.
हम्म। हम्म।
लेकिन जो समय के साथ साथ जैसे जैसे हिंदू काल जो समाप्त हुआ लगभग आठवीं शताब्दी में, समाप्त नहीं हुआ मतलब थोड़ा
तो इस, इस पे इस पे बाद में आता हूँ, पहले मैं एक, एक सवाल पूछूंगा आपसे इसमें। जो आपने कहा कि जो राजाओं के यहाँ जो नृत्य हुआ करता था उनको नर्तकी कहते थे, और जो मंदिरों में जो नृत्य होता था उनको देवदासी कहते थे। तो जो आ, हम जो बात करते हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट की, महिलाओं को मौका नहीं दिया जाता, तो अगर मैं उस काल की बात करूं तो उस समय that means कि वुमेन एम्पावरमेंट बहुत अच्छा था, या ये नर्तकियां या देवदासियां these are forcefully been made to do that?
प्राचीन काल में तो आप देखिए कि जो विदुषियां भी थी और विद्वान भी थी, मतलब जो महिलाएं हैं उनके लिए शिक्षा दीक्षा बराबर थी।
हम्म। हम्म।
मतलब उसमें हमारे पास उदाहरण है जब वो जो महिलाएं हैं वो युद्ध में भी जा रही हैं, जैसे राजा दशरथ के साथ यही हुआ, उनकी पत्नी जो क्या गई थी वो, वो युद्ध में गई थी।
केकई। हम्म।
तो इस तरह से जो स्त्रियां थी उस समय वो समानता का भाव था।
पर सर, जब हम रामायण भी पढ़ते हैं या हम और भी वेदों को पढ़ते हैं तो हम देखते हैं राजा और उनके पुत्र जो हैं वो आश्रम में जा रहे हैं दीक्षा लेने के लिए या चौदह साल के लिए पढ़ने के लिए, पर कहीं ये जिक्र नहीं आता कि जनक की पुत्री सीता भी आश्रम गई थी चौदह साल की शिक्षा के लिए, या और दूसरी जो उस टाइम की जो रानियां थी वो गई शिक्षा के लिए। ऐसा भेद क्यों है? आप हिस्टोरियन इसलिए मैं पूछना चाह रहा हूँ कि क्या मतलब मैंने नहीं पढ़ा या ऐसा है?
चलिए मैं नहीं, उसका जो सिस्टम है वो थोड़ा सा एक अलग है उस समय।
हम्म।
उस समय जो लड़कियां हैं और जो महिलाएँ हैं, उनकी जो शिक्षा की पद्धति है, वो घर के अंदर है। वो घर के एक्चुअली यदि हम प्राचीन काल की पूरे की बात करें और जिसके की प्रमाण भी है, वो ये कि हर गाँव में या जैसे अगर नगर है तो नगर की हर गली में लगभग एक पाठशाला होती थी, जिसमें स्थानीय बच्चे जो आश्रम नहीं जा सकते।
हम्म।
आश्रम जाने के लिए क्योंकि आश्रम जो बच्चे जाते थे उन्हें घर छोड़ना पड़ता था, क्योंकि वो घर से नॉर्मली जंगलों में होते थे, दूर होते थे घर से।
हम्म।
तो जो बच्चे आ, मतलब वहाँ नहीं जा सकते हैं तो उनके लिए जो पाठशाला की व्यवस्था होती थी, तो पाठशाला ही कहते थे।
हम्म।
तो पाठशाला में लड़कियाँ लड़के दोनों एक साथ पढ़ते थे। और ये व्यवस्था आप मानेंगे कि इतने लंबे मुगल शासन और मुस्लिम काल के बाद भी जब अंग्रेज़ आए, उनके सर्वे में है कि बंगाल में उस समय लगभग एक लाख इस तरह की पाठशालाएँ थी।
हम्म।
तो उससे भी सिद्ध होता है कि वहाँ पे हर गली में लगभग, वहाँ पे क्या है कि कोई भी जो एक सीनियर सिटीजन है गाँव का, वो कुछ बच्चों को 10 12 15 बच्चों को पढ़ा इकट्ठा करता है और पढ़ाता है।
हम्म।
अब वो वहाँ पे तो सामान्य शिक्षा देता है वो।
हम्म।
और उसमें जो मंदिर है वहाँ के लोकल, उसका बहुत बड़ा रोल रहता है क्योंकि जो ब्राह्मण थे, क्योंकि मेनली हमारे उसमें चार वर्ण है, जो ब्राह्मण का काम है अध्ययन करना और अध्ययन कराना, तो वो सभी आश्रम में नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो इसके अलावा भी जो जो कर्मकांड जो होता है समाज के अंदर, वो उसमें भाग लेता है और जो बाकी खाली समय है वो बच्चों को देता है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि जो छोटे बच्चों की अर्थव्यवस्था में भी रोल है कि वो उस समय अभी है अठारह वर्ष का कंसेप्ट कि अठारह साल में वयस्क हुआ, लेकिन उस समय तो आप ये लगा लीजिए ग्यारह बारह साल का जो बच्चा है उसका तो विवाह हो जाता था।
हम्म। हम्म।
तो ये भी है जो घर पे रहते थे आश्रम नहीं जा रहे थे, जो आश्रम में जा रहे हैं वो पच्चीस साल में विवाह कर रहे हैं, तो दोनों में फर्क है।
हम्म।
तो जो घर में जो रह रहे हैं बच्चे, उनके लिए जो शिक्षा व्यवस्था बिल्कुल अलग है। नहीं तो विदुषियां कहाँ से होंगी? अगर वो आश्रम में नहीं जाएँगी तो विदुषियां कहाँ से पैदा हो गई?
हाँ।
और एक नहीं है, बहुत सब की कहानी है।
हम्म हम्म। सही कहा सर आपने। तो हम वापस आते हैं हिस्ट्री ऑफ अपने वैश्याओं के ऊपर। तो आप कुछ बता रहे थे जो वैश्याओं की हिस्ट्री के ऊपर कि कैसे नर्तकियाँ और जो देव दासियाँ थी वो फिर कैसे आगे उनकी कहानी बढ़ी।
तो इस तरह देखिए समय के साथ साथ समाज में परिवर्तन आते हैं। तो वो एक परिवर्तन जो ये आया वो धीरे धीरे ये था कि उस समय मेरे जो क्लासिकल dance चलता था, जो क्लासिकल dance चल रहा है वो काल मंदिरों तक और राज दरबारों तक रहा।
हम्म। हम्म।
अब जब अब हमारे यहाँ क्या हुआ है कि विदेशी आक्रमण शुरू हुए, जब इन्वेडर्स जो आ रहे हैं तो वो अपने साथ क्योंकि प्रभाव ही ले आ रहे हैं अपना, और जो हमारी कल्चर है उनके साथ मिक्स हो रही है।
इन्वेडर्स आते रहे। हम्म।
तो इस तरह से वो पहले जैसे ग्रीक्स आए, हुन्स आए, दूसरी जो इस कास्ट है, मुगल, फिर दिल्ली सुल्तान आए, जैसे मोहम्मद गजनवी वगैरह आए, मोहम्मद गौरी आए, तो वो सब लोग आए।
हम्म हम्म। मुगल्स। हम्म।
तो इनका प्रभाव भी तो हमारे समाज पे है, क्योंकि उन्होंने कुछ क्षेत्र घेर लिए।
हम्म।
अब उन्होंने कुछ क्षेत्र घेर लिए तो वहां पे, क्योंकि इनका एक विशेष बात थी कि अपना धर्म फैलाना चाहते थे।
हम्म।
अब धर्म फैलाना चाहते हैं तो उसका रेजिस्टेंस होता है। आप कह रहे हैं कि समानता की बात, मुस्लिम पीरियड में हुआ क्या है कि आ, कोई भी युद्ध जीतने के बाद में वो लोग अपने सिपाहियों को खुला छोड़ देते थे लूटने के लिए और महिलाओं को उठाने के लिए, दासियां बनाने के लिए, वो सब काम होते थे, ये कॉमन knowledge है।
हम्म। हम्म।
तो उस समय जो महिलाएं, आप देखिए हमारे जो पुराने जितने भी डिपिक्शन है महिलाओं का, वो सब बिल्कुल आज भी इतना खुला नहीं है बदन, जो उनका बदन खुला हुआ है देख सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन वो समय आ गया जब महिलाओं को पर्दा डालने पर लोगों ने खुद अपनी महिलाओं पे पर्दा डाल दिया। पर्दा डालने का था कि वो घर से बाहर कम जाएंगी, उनकी जल्दी विवाह हो गए और साथ साथ उनको घर के अंदर समेट दिया गया। घर के अंदर सिमटने से उनकी जो शिक्षा व्यवस्था उस पर गलत असर पड़ा।
हम्म।
तो समाज में बिल्कुल आमूलचूल पर परिवर्तन आ गया।
हम्म।
तो उसके साथ में अब क्या हुआ कि जो महिलाएं तो अब घर के बाहर जा नहीं सकती हैं, तो एक अलग ही दुनिया एक घर के भीतर चल रही है।
हम्म।
लेकिन जो पुरुष हैं वो तो उनको वैरायटी चाहिए, वो एंटरटेनमेंट का साधन उनको घर में नहीं चाहिए, उनको एंटरटेनमेंट का साधन समाज के भीतर चाहिए कहीं।
हम्म।
तो वो अब हो क्या रहा है कि जो राजनर्तकियां थी, अब क्या हुआ कि राजनर्तकियों को पैटर्न है राजा उनके, क्योंकि राजनर्तकियों के अपने खर्चे हैं, उनके ड्रेसेस हैं, गहने हैं, रहन सहन है, उनकी जो अपनी टीम है वो सब है, उनके म्यूजिशियंस हैं, उन सबका खर्चा है।
हम्म।
अब वो खर्चा तो राजा वहन नहीं कर पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि लगातार इन्वेजन हो रहे हैं, तो उनकी जो आर्थिक समस्या, या तो वो राजा ही नहीं रहे,
हम्म। या उनकी जमीन चली गई,
या वो चली गई, अधिकार चला गया है, या उनकी बहुत इनकम बहुत कम हो गई है, तो जो उसके नीचे अधिकारी है उनकी इनकम अपने आप ही कम हो गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो समाज का जो उच्च वर्ग था वो जब कठिनाई में फंसा तो वो उसके पास इतना पैसा नहीं था कि वो इनको सपोर्ट कर सके,
तो वो उनको गिफ्ट कर दिया करते थे।
वो गिफ्ट कर देते, वो भी है, कुछ ऐसे केसेस है, वो एक अलग कहानी है, उसको एक अलग तरह से लेना चाहिए हमें। तो लेकिन अब हुआ क्या कि उनके साथ में अब समाज में चेंज आ रहा है, जो समाज में जो परिवर्तन आ रहा है उसके कारण उसका एक बहुत बड़ा प्रभाव है वो राजनीतियों पे पड़ा।
हम्म।
साथ में अब जब जैसे मुगल आए या उससे पहले जो दिल्ली सुल्तान के जितने भी लोग आए, ये लोग अपनी जो कल्चर लेके आए और, और राजनर्तकियां इन्होंने पकड़ी है यहाँ पे, तो दोनों की जो कल्चर है वो मिक्स हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक्चुअली जो वास्तव में जो tawaif नाम है वो मुगल काल में मतलब वो प्रोमिनेंट बन गया।
हम्म।
और जो tawaif शब्द है वो एक पर्शियन वर्ड है, उसका मतलब है खुश रखने वाला या होलिस्टिक, ऐसा उसका मीनिंग है लगभग।
हम्म। हम्म।
और वो जो उनको tawaif इसलिए कहा गया डांसर्स को क्योंकि वो खुश रखती थी सबको, तो वो इस तरह से उनका था।
हम्म।
तो वो tawaif वहां से शब्द जो है पॉपुलर हो गया। अब जो tawaif थी उनका अब हमारी संस्कृति पे असर आना इनके साथ शुरू हो जाएगा।
सर तो जो मतलब अगर मैं बोलूं जो नर्तकियां या अ, हमारी अ, दासियां होती थी, देवदासियां जो होती थी, तब तक ये प्रोस्टिट्यूशन वाली चीज सिस्टम में नहीं थी, या तब भी आ चुकी थी, या जिस्म फरोशी जिसको हम कहते हैं, ये जो ये सेक्स का सेक्स का एंगल उस टाइम तक नहीं आया था कि ये मुगलों के आने के बाद ये सेक्स वाला फैक्टर उसमें इंक्लूड हो गया।
देखिए नहीं, हाँ देखिए एक चीज तो है कि अगर जो पहले राजनीति या अब tawaif हैं जो महल के अंदर dance कर रही हैं, क्योंकि हर एक राजा के अपने हरम भी होते थे, खासकर मुस्लिम राजाओं के तो अपने हरम होते थे, और हिंदू राजाओं के हाँ तो ना के, लेकिन ऐसा नहीं था कि उनके संबंध नहीं रहे होंगे, सामने नहीं आ रहे हैं, क्योंकि अब जैसे अशोक थे, उनकी तो कई पत्नियां थी।
हम्म। हाँ, हिंदू राजाओं के तो नहीं, शायद मुस्लिम राजाओं के हरम होते थे। हम्म। तो सामने नहीं यार, हिस्टोरियंस का असर है, <laughs> हिस्टोरियन सामने आने नहीं दे रहे।
<laughs> तो नहीं, अब जैसे उनकी मेनली क्या है, रानियां हैं, वो विवाह कर रहे हैं प्रॉपर, वो हराम नहीं बना रहे हैं।
हम्म।
तो लेकिन जो मुस्लिम है वो क्या है, वो अपनी बीवियां भी रख रहे हैं तो साथ साथ हरम भी रख रहे हैं, तो वो दोनों काम, क्योंकि अब जैसे आप लगा अवध नवाब थे, इनके पास लगभग तीन सौ परियां थी, वो परी कहते थे जो हरम में है, तो वो लखनऊ के थे।
हम्म। हम्म। लखनऊ के जो अब हाँ।
तो इसी तरह से जितने भी हैं, इवन औरंगजेब का जो हरम था उसको समाप्त नहीं कर पाया तो उसमें भी थी, तो वो तो शाह आलम में के पास थी, शाहजहां के पास थी, सबके पास हरम थे और उसमें अच्छी खासी संख्या में है, और उनका भी काफी कुछ वर्णन आया, इतिहासकारों ने किया है उसके बारे में वर्णन कि वहां पे क्या क्या समस्या थी, किस तरह से लोग रहते थे।
हम्म। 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 नहीं, मैं वही वही मैं देखता हूँ जो अ, हरम की बात होती है तो जो मुगल सल्तनत के हरम्स में जो अ, कनीजें हुआ करती थी या नर्तकियां हुआ करती थी, उनके बारे में तो जिक्र आता है, जिसमें सबसे बड़ा नाम आता है हमारी अ, अनारकली का, ये सब तो जिक्र आते हैं। लेकिन जब हम हिंदू राजाओं की बात करते हैं, चाहे हम छत्रसाल जी की बात करें, छत्रसाल जी पे आपने तो काफी काम किया है, या हम और जो हमारे लखनऊ के नवाब हुआ करते थे, और भी कई राजाओं की हम बात करें, चाहे रा- जयपुर के नवाब हों, उस एरा में उन नवाबों के, उन राजाओं के बीच में ये हरम वाला सिस्टम या दासियों को, नर्तकियों को रखने वाला सिस्टम, ये कहीं हिस्ट्री की books में नजर नहीं आता।
देखिए वो सामने नहीं है, वो मतलब उसका सामने नहीं है क्योंकि उसका शायद प्रदर्शन नहीं हुआ। अब जैसे उदाहरण के तौर पे जो छत्रसाल थे उन्होंने खुद पचास विवाह किए।
हम्म।
अब पचास विवाह किए तो उनको हरम की वास्तव में जरूरत नहीं है, क्योंकि उन्होंने आधिकारिक रूप से उन्होंने विवाह किया।
हम्म।
अब जो मस्तानी थी, आपने मस्तानी, बाजीराव मस्तानी के बारे में सुना होगा, वो उन, अब एक युद्ध में एक महिला को पकड़ा गया था, मुस्लिम महिला को, उसकी लड़की थी मस्तानी, और मस्तानी तभी पैदा हुई पकड़े जाने के बाद में, उस समय गर्भवती थी, तो छत्रसाल ने उनको अपनी पुत्री बना लिया।
हाँ। मस्तानी। हम्म।
तो देखिए, और वो बड़ी हुई तो उसको बाजीराव को दिया।
पर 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 यहाँ टोकूँगा मैं आपको, छत्रसाल उनको पुत्री तो बनाया पर भी उनको नृत्य सिखवाया था।
हाँ
नृत्य और गान में बड़ी कौशल थी वो, और वो छत्रसाल की सभा में प्रस्तुति भी किया करती थी।
हाँ, प्रस्तुति करती थी। उसका कारण था क्योंकि उनकी जो माँ थी वो खुद tawaif ही थी।
हम्म। तो यहाँ कहीं डिस्क्रिमिनेशन नहीं था, तो छत्रसाल ने शायद अपने खुद की बेटियों को तो नहीं करवाया होगा।
लेकिन देखो, नहीं, मैं ये नहीं कहूँगा, क्योंकि देखिए वो उसके पुत्री माना है उसको, है ना, और वो tawaif की वो है, और एक tawaif का एक अपना ट्रेडिशन है, एक ट्रेडिशन है।
हम्म। हम्म।
अब जैसे मैं आपको एक दूसरा उदाहरण देता हूँ, ओरछा राजाओं के पास एक नर्तकी थी, उसका नाम था राय प्रवीण।
हम्म।
तो अब वो राय प्रवीण थी, वो बहुत ही इन्फ्लुएंशियल थी, और उसके लिए उन्होंने एक अलग महल बनाया, परवीन परवीन महल वहाँ पे है, वहाँ पे ओरछा किले के अंदर है, और उनके लिए एक स्पेशल स्टेज बनाया गया था जहाँ से राजा उनका dance देखा करते थे।
हम्म।
तो अपना वो इन्फ्लुएंस की बात भी है, लेकिन कहीं भी हमें ऐसे इलिसिट रिलेशन वाली कोई बात हमें मतलब कुछ मिली नहीं है, कुछ भी प्रमाण तो मिलना चाहिए ना किसी चीज का, कोई क्लू, कुछ प्रमाण तो मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
हिस्टोरियन क्या करेगा बिना प्रमाण के?
हम्म।
अगर वो खाली एक बात कहेगा तो अफवाह सिद्ध होगी।
मैं सागर शहर को बिलोंग करता हूँ, तो मुझे वहाँ के राजा का नाम तो याद नहीं है, पर एक कहानी बड़ी प्रसिद्ध है वहाँ पे। वहाँ पे एक जगह है जिसका नाम है गढ़पेरा, जहाँ पे राजा का किला है, एक मंदिर भी है हनुमान जी का, जहाँ पे काफी लोग जाया करते हैं। तो वहाँ ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं, तो कहा जाता है कि राजा के दरबार में एक नर्तकी हुआ करती थी, उनका भी नाम शायद मेरे जहन में नहीं है अभी, पर उस नर्तकी से राजा बहुत ज्यादा सम्मोहित थे, बहुत ज्यादा उसमें इंटरेस्टेड थे, और ये बात रानी को बहुत अखरती थी। तो उस नर्तकी का काम था नट करना। तो वहां पे मध्य प्रदेश में आप नट बोलो तो dance के साथ साथ वो रस्सी पर भी नट किया करते हैं।
हाँ।
तो रानी ने कहा कि ठीक है, मैं इसको आपकी, अगर आप शादी करना चाहते हैं तो पत्नी मानने के लिए तैयार हूँ, और उससे पहले इसको एक नट का वो करना होगा, नमूना पेश करना होगा, जो कि साधारण नट नहीं होगा, बल्कि दो पहाड़ों के बीच में रस्सी को बांधा जाएगा और उसको उस रस्सी पर नृत्य और नट करना होगा। ये कह के उन्होंने, राजा ने कहा ठीक है वो करेगी। उसने भी कहा कि हाँ ठीक है मैं करना तैयार हूँ, क्योंकि वो इतनी ज्यादा कौशल थी उसमें।
उन्होंने उस पर नट करना प्रारंभ किया और कहते हैं कि जब वो बीच में पहुँची तब रानी ने रस्सी कटवा दी। तो ये भी एक दूसरा पहलू है कि जहाँ राजा नर्तकियों के लिए बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड थे, उनको लिए सम्मान भी करते थे, उनको यूज भी करते थे, वहीं रानियों के पक्ष में देखा जाए तो उनके लिए कहीं ये चीज अखरती भी होगी उनको बहुत।
देखो, एक पत्नी को तो ये बात अखरेगी, लेकिन जिस घटना की आप बात कर रहे हैं, ये मैंने सिंहगढ़ के बारे में ही सुना है।
अच्छा, मध्य प्रदेश में ही है ये घटना, मैंने भी कहा।
तो हाँ सिंहगढ़ जो सीहोर में जो कुंवर सिंह थे, कुंवर तो उनका तो वो भी घटना है।
हाँ, हाँ। वहां भी, वहां भी ये घटना सुनी है।
तो इसका मतलब ये सच्ची घटना ना होगी, एक मिथक होगा।
हो सकता है।
तो मिथक है तो मिथ है तो उसके बारे में मतलब आप कुछ भी कहेंगे तो वो इतिहास बन जाएगा, ऐसा होना नहीं चाहिए।
हम्म।
तो इसलिए ऐसी बातों को हम मतलब इतिहास के अंदर एक इतिहासकार की नज़र से तो वो एक मिथक है। अगर हमें
सर फिर रामायण क्या है?
नहीं, रामायण पे देखिए मैंने काम नहीं किया है तो मैं उसमें कमेंट नहीं देना चाहूँगा, लेकिन कुछ प्रूफ है। देखिए देखिए इतनी लंबी जो श्रद्धा है वो ऐसे ही नहीं आ जाएगी, वो बिना हवा में नहीं आ जाएगी। और जैसे कुछ प्रमाण है, कुछ प्रमाण जैसे जो भारत और श्रीलंका के बीच में जो पुल है उसके,
सफर जैसा यहीं टोकूंगा फिर तो मैं कहूंगा कि सागर के गढ़पेरा में दो पहाड़ हैं जिनका नाम लिया जाता है कि यहाँ पर रस्सी बांध के किया गया था, प्रमाण है?
नहीं नहीं वो मैं उसमें बहस नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए वो मिथक के रूप में है।
<laughs> मतलब एक क्वेश्चन मैं आपको इसलिए मतलब वो कर रहा हूँ क्योंकि ये एक सवाल कई बार मतलब मेरे podcast के शोज पे लोगों ने कमेंट किया है, कई बार व्हाट्सएप पे लोगों ने मुझे मैसेज किया है कि ऐसे मैं कभी अगर रामायण की बात कर रहा हूँ, मैंने माइथोलॉजी वर्ड यूज कर दिया तो लोगों को श्रद्धा के तौर पे एक बहुत बड़ा आहत लगता है कि आपने इसको माइथोलॉजी कैसे बोल दिया, ये माइथोलॉजी नहीं है, ये हमारी इतिहास है, ये हमारा हिस्ट्री है। एज ए हिस्टोरियन आप माइथोलॉजी और हिस्ट्री में डिफरेंस क्या देखते हैं?
देखिए जो महाभारत या रामायण दोनों के जो लेखक थे उन्होंने एक गलती जरूर की है कि उन्होंने कहीं भी उसको ये नहीं कहा। देखिए जैसे जब कर्ण का वध हुआ है या जो सूर्य ग्रहण हुआ है या वो छोड़ जैसे वो वनवास की घटनाएं हैं, वो आज के लोगों ने उसका गणना करके, क्योंकि उन्होंने वो दिए हैं कि तारों की दशा क्या थी, उसमें क्या काल था, क्या समय था, वो सब दिया था, सेलेस्टियल सारा उन्होंने इंफॉर्मेशन दी है।
हम्म। सेलेस्टियल पूरा बताया उन्होंने।
उसके आधार पे उन्होंने निकाला भी है कि जो राम का जन्म है तब हुआ, इतने साल पहले हुआ, ये सब बातें आई हैं सामने।
हम्म।
अब उन्होंने जो बेसिकली जो शुरू में रामायण लिखी, उन्होंने कभी भी ये नहीं कहा कि ये सच्ची कहानी है, उन्होंने उसको श्रद्धा के रूप में पेश किया सारा।
हम्म।
और श्रद्धा के रूप में पेश करने के कारण ही अब कुछ लोग उसको माइथोलॉजी मानते हैं, कुछ लोग हिस्ट्री मानते हैं। अब वो अंतर तो हमेशा रहेगा। अब जैसे मैं खुद हूँ, एक बात है, मैं ये नहीं कह रहा कि वो पूरी तरह पुराण है या लेकिन मेरे को प्रमाण चाहिए और उसके बारे में। ठीक है, मैं अयोध्या गया हूँ दो बार, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मेरे को वहां पे कोई प्रमाण मिले, मुझे कुछ ऐसा कुछ दिखा नहीं है।
हम्म।
तो जब प्रमाण मिलेंगे तो मैं निश्चित रूप से इतिहास मानूंगा। लेकिन मैं लेखकों की अगर वो इतिहास था जिन्होंने लिखा है उनको तो पता होना चाहिए।
हम्म।
यदि वो अपनी पुस्तक में ये लिख देते कि ये इतिहास है, या क्योंकि वो बाकी सबकी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं ना वो सारी बाकी सारे देखिए।
जब महाभारत तो आप मानोगे, आप मेरठ से हैं, आप बागपत के पास वो कौन सी जगह है? सिंग, सिंगरौल सिंग सनौली, सनौली में तो काफी कुछ मिला है खुदाई में।
हाँ। <laughs> नहीं, सोनौली वगैरह है, सोनौली में अभी खुदाई हुई है। हाँ, तो देखिए अब वही है ना कि समय के साथ में इतना लंबा इतिहास है हमारा। अब इतने लंबे इतिहास में अब एक छोटी सी बात है, जैसे अशोक थे, अशोक महान, इनके अशोका द ग्रेट के बारे में प्रमाण नहीं है कोई खास।
हम्म।
अगर उनके जो जो पत्थर के जो शिलालेख है उनको छोड़ दीजिए तो वो भी बहुत ऑथेंटिक नहीं है, लेकिन हम उसके बारे में सच मान रहे हैं ना।
हम्म।
और वो समय के साथ उसमें बहुत सारे नष्ट भी हुए।
हम्म।
या जैसे दिल्ली में जो ये बड़ा हिंदू राव हॉस्पिटल के बाहर लगा हुआ है एक, अब वो टूट गया था, अब वो उसको किस तरह प्रिजर्व किया गया है तो, लेकिन उसमें अधिकतर जो लेख है वो मिट गया है।
हम्म।
तो एक समय के साथ वो सब मिट जाएगा।
हम्म।
तो जो राम के इतिहास और पुराना है, अगर वो बहुत पुराना है तो इसका मतलब है कि जो उनको प्रमाण है वो नष्ट हो चुके हैं।
हम्म।
और ये वो अब जैसे सुनौली में खुदाई हुई है, वहां पे रथ वगैरह मिले हैं।
हम्म।
तो अब होता क्या है, देखिए आपने एक ऐसे मुद्दे पे मेरे को छेड़ दिया जिसपे आ, मैं काम कर रहा हूँ, वो है नैरेटिव पे।
जी।
हमारे इतिहास को, भारतीय इतिहास के साथ बहुत छेड़छाड़ हुई है।
हम्म।
वो छेड़छाड़ कैसे हुई है कि इतने सारे जो इन्वेडर्स आए उन्होंने अपना नैरेटिव सेट करने के लिए वो अपनी अपनी बातें लगाई।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे एक छोटी सी बात है कि उन्होंने ये कहा कि आर्य लोग बाहर से आए थे, लेकिन सुनौली में खुदाई होने तक, देखिए प्रमाण मिलने तक सभी लोग, हमने यही पढ़ा है किताबों में कि हाँ आर्य बाहर से आए थे।
हम्म। हम्म।
उसको क्यों कहा उन्होंने ऐसा? उसका कहने का जो मैक्स मुलर ने कहा, कि मैक्स मुलर ने हमारे वेदों का भी विकृतीकरण किया, तो उसने ऐसा क्यों कहा कि वो ये सिद्ध करने के लिए कि भाई तुम भी बाहर से हो और हम भी बाहर से, तो अगर तुम भी यहाँ पे रह सकते हो तो हम रहेंगे तो तुम्हें क्या दिक्कत है।
मैक्स मुलर ने। हम्म। हम्म। हम्म।
वो मुगलों को भी फायदे में रहा, जितने मुस्लिम्स आए उनके लिए भी वो बात उन सबको सूट कर दी। वो कहते हैं कि हाँ भाई देखो, आज भी कोट करते हैं जबकि प्रूव हो चुका है कि ये सब गलत था, नैरेटिव था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो नैरेटिव है वो हमारे इतिहास को विकृतीकरण जिसे कहेंगे शुद्ध हिंदी में, तो उसको बिगाड़ने के लिए उन्होंने अपने अपने नैरेटिव सेट किए और वो नैरेटिव आज भी चल रहे हैं।
हम्म।
चाहे और बहुत पक्षों में, हमारे समाज के लगभग सभी पक्षों में नैरेटिव है।
हम्म।
तो अब जैसे आप देख लीजिए, जैसे कहीं कहीं देश में मूवमेंट चल रहे हैं कि देश का ये हिस्सा हमारा है, ठीक है, वो नैरेटिव का भाग है।
हम्म।
एक पंथ जिसकी स्थापना हुई थी हिंदुओं को की रक्षा के लिए, आज वो एक देश की मांग करने लग रहे हैं। तो वो नैरेटिव का पार्ट है ना कि जो काम उन्हें करना चाहिए वो नहीं करके जो उनके काम उनके गुरुओं ने कहा है वो काम छोड़कर वो फिर भी कह रहे हैं हम गुरु के शिष्य हैं और काम उसका उल्टा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सब नैरेटिव का पार्ट है। और इसके वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, उसका सिंपल सी बात है कि उनमें जो कैपिटल जो एजेंडा है वो पीछे से लागू हो रहा है।
हम्म।
मैं तो इसमें थोड़ा काम कर रहा हूँ, इस पर।
बिजनेस है सब कुछ, बिजनेस।
वो बिजनेस भी है, बहुत कुछ है, वो वो बिजनेस भी है। देखिए, यदि आज भारत एक बड़ी शक्ति बनकर उभरता है, जो कि समय के साथ हो रहा है, एक बड़ी आर्थिक शक्ति, बड़ी सैनिक शक्ति, तो बहुत देशों के ऐसे इंटरेस्ट हैं कि, कि यदि इतना बड़ा हो गया ये तो हमारे देश का क्या होगा, हमारा क्या होगा।
हम्म।
तो जो जिनको खतरा महसूस हो रहा है भारत के शक्तिशाली होने से, वो भारत के लोगों को बरगलाने के लिए, उनको तोड़ने के लिए, विभाजित करने के
सर वही कह रहा हूँ, मतलब आज अगर आज अगर मैं बात करूं तो धर्म या रिश्ते कुछ नहीं रह गए। लोग अपने इंटरेस्ट के हिसाब से ये सोचते हैं कि कैसे किसी चीज का फायदा उठा के, चाहे वो धर्म हो, चाहे वो रिश्ता हो, चाहे वो देश हो, कैसे करके अपने जीवन के साठ सत्तर साल जो हैं वो अच्छी इनकम के साथ, अच्छे पैसे के साथ बिताए जाएं। चाहे फिर उसमें किसानों का मुद्दा उठाना हो, चाहे धर्म का मुद्दा उठाना हो, चाहे राम का मुद्दा उठाना हो, सारे मुद्दे अल्टीमेटली बैक सबका एक ही है कि कैसे पैसे कमाने हैं।
लिए। केवल पैसा ही नहीं, देखिए अलग अलग लोगों के अलग अलग हित हैं, वो किस हित को सामने रख के काम करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है कि उनका क्या मंतव्य है, क्या उनके विचार हैं। अब एक छोटा सा मैं एग्जाम्पल देता हूँ।
हम्म।
1761 में पानीपत की तीसरा युद्ध हुआ।
हम्म।
तो अब्दाली जो एक तो मराठा है एक पक्ष में, सदाशिव राव भाव जो है वो उसके सेनापति थे, और उनको लोकल सप्लाई नहीं मिल रही कि वो अपने नागपुर से इतना दूर, पूना से इतने दूर आगे, एक हजार मील दूर आगे लड़ रहे हैं वो, और उनको लोकल सप्लाई नहीं मिल रही है,
हम्म। सदाशिव राव। हम्म। हाँ। लोकल, बाकी जो लोकल सप्लाई जो सपोर्ट कर रहे थे वो भी अब्दाली के पास पीछे हट गए थे, अब्दाली को सपोर्ट करने लगे।
पीछे हट गए। नहीं, अब जो अब्दाली को जो सपोर्ट कर रहे हैं वो रुहेल कर रहे हैं और अवध कर रहे हैं।
हाँ नहीं, पर ये जो उनके लोकल सपोर्ट थे वो भी कहीं ना कहीं वो भी उनको कर रहे थे।
हाँ वो भी हैं, कोई छोटों की मैं बात नहीं कर रहा, केवल जो बड़े बड़े नाम मैं ले रहा हूँ।
हम्म।
तो अब आप ये लगाइए कि जो अवध का नवाब है या रुहेल है, वो तो यहाँ के फिलहाल तो यहाँ के माने जाएंगे ना, कि वो लोग एक विदेशी आक्रांता को मतलब सपोर्ट कर रहे हैं, जो हमारे जो देश के लोग हैं उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं।
हम्म। ये तो आपने ग्वालियर में भी देखा है, जो सिंधिया, जो रानी लक्ष्मीबाई का जो पूरा किस्सा है वो उसी को लेके है।
हित है, बहुत जगह है, मैं मैं, मैं वही कह रहा हूँ, बिल्कुल बिल्कुल। तो हर एक व्यक्ति अपने हित से चलता है।
हम्म, मैं वही कहना, उसी वही मेरा मकसद था कहना कि हर आदमी आज की डेट में देश, संस्कृति, धर्म, इससे कोई मतलब नहीं, हर आदमी अपने हित को देखना चाहता
हाँ, मेनली अपना हित है, वो हित को छुपाते हैं। जैसे आजकल राजनेता हैं, वो अपने हित को कि हम तो इन लोगों की भलाई के लिए, संविधान बचाने के लिए ये सब कहते हैं, तो वास्तव में वो अपना हित उनका पीछे होता है, वो हित को छुपाते हैं और एक बड़ी बड़ी बातें सामने पब्लिक की कहते हैं कि उनको इम्प्रेस कर सकें।
है। हम्म, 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 बिल्कुल। अच्छा, तो मैं मतलब इस बात से मेरे दिमाग में एक बात आती है कि जैसे हमारी बुक इंडस्ट्री में भी बहुत सारी पब्लिशिंग कंपनीज खुल गई हैं, बहुत सारे पब्लिशर्स खुल गए हैं। इस कारण से आजकल हर आदमी लिखना भी शुरू कर चुका है और कुछ लोगों के लिए सबसे आसान होता है जो लिखी हुई कहानी है उसको अपने शब्दों में लिख देना, जिसको हम कहते हैं कि कुछ लोग उसको नॉन फिक्शन का नाम भी देते हैं, कुछ नॉन फिक्शन को तोड़ के फिक्शन बना देते हैं। जैसे कि कुछ लोग जो हैं वो रामायण को या शिव पुराण को या बड़े-बड़े साधुओं जो हमारे शुक्राचार्य हुए, इन सबकी कहानियों को फिक्शन से जोड़ के अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ के उसको एक नई कहानी की तरह पेश कर देते। मुझे बस सवाल ये है कि क्या हम वो इन्वेडर नहीं है? क्योंकि आने वाली सदी, आज से पचास साल बाद, सौ साल बाद, हमें नहीं पता कि जो हमने एक फिक्शन, नॉन फिक्शन को तोड़ मरोड़ के फिक्शन बनाया था, वो आज से सौ साल बाद फिक्शन माना जाएगा या लोग उसको भी इतिहास मान लेंगे।
हाँ, देखिए ये एक अ, ऐसी समस्या है कि अ, लोग ना, एक लेखक को बहुत ही मैच्योर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो जो भी कह रहा है वो हमारे साहित्य का भाग बनने वाला है, और वो लेखक चाहे कोई भी हो, आज एक एक्स वाई जेड कोई भी हो सकता है जिसको आज कोई नहीं जानता, लेकिन हो सकता है आज से सौ साल बाद, दो सौ साल बाद उसकी पुस्तकें बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो जाए, तो अब उसका प्रभाव रहेगा समाज के ऊपर।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यदि उसने कोई भी ऐसा कोई नैरेटिव सेट कर दिया, तो अब जैसे इस समय मैंने देखा है पार्वती का, सीता का देखा है मैंने, कैकेयी के ऊपर देखी है किताबें, तो वो एक नया ही नैरेटिव सेट करने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन उससे हो क्या रहा है कि जो उनको कोट करने वाले लोग भी हैं, जिनके हित उनके साथ मैच हो रहे हैं, जो वो नई बात लिख रहे हैं उसके साथ मैच हो रहे हैं, वो उसको कोट कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। कोट कर रहे हैं।
अब वो कोट कर रहे हैं तो क्या हो रहा है कि किसी का हित उससे सर्व हो रहा है। तो लेखक को इस बात का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि उसको ऑब्जेक्टिव तरीके से लिखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
उसके लिए इतिहास यदि है तो वो इतिहास के रूप में ही लिया जाना चाहिए। सारे प्रमाण आप रख दो और एक पाठक को डिसाइड करने दो कि सच क्या है, इसका क्या निष्कर्ष निकालना चाहिए, क्या इंफ्रेंस निकालना चाहिए।
उससे क्या लेना है क्या नहीं। हम्म। हम्म। लोग आजकल बहुत तोड़ मरोड़ रहे हैं चीजों को।
हाँ, कर रहे हैं लोग।
सर हम वापस आते हैं तवायफों पर। तो यहाँ तक हमने बात करी तवायफों की हिस्ट्री के बारे में, कैसे नर्तकियाँ देवदासियाँ tawaif हो गई, पर्शियन ग्रीक कल्चर मुगल के आने के बाद वो कनीजें बन गई, कैसे वो अलग अलग कोठों पे जाने लग गए, कैसे कैसे उनकी हिस्ट्री चेंज हुई। अब हम बात करते हैं सर कुछ उन तवायफों के बारे में जिन्होंने हमारे इतिहास में एक खास छाप छोड़ के गए। तो दोस्तों बने रहिए शो में, क्योंकि अब हम कुछ ऐसे किरदारों की बात करेंगे जिन्होंने हमारे देश के इतिहास में काफी अहम भूमिका निभाई है, पर शायद वो इतने लाइमलाइट में नहीं आई, चाहे उन्हें कोई बड़ा नाम या तबका नहीं मिला, पर उनके काम अतुलनीय हैं। तो सर से हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। सर पहला नाम जो इसमें सामने आता है वो आता है अजी जान बाई का। अगर थोड़ा आप अजी जान बाई के बारे में बताएं, जिसमें दर्शकों को बता दूं अजी जान बाई ने स्वतंत्रता संग्राम में काफी अहम भूमिका निभाई थी, पर सुनना हम आपसे चाहेंगे सर।
देखिए, जो इस पुस्तक में जितनी भी tawaif हैं उनका एक विशेष, उनका एक पक्ष है। वो पक्ष है कि उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ाई की है, अंग्रेजों के विरुद्ध स्वाधीनता के लिए लड़ाई ली है या अपने सम्मान के लिए लड़ाई लड़ी है।
हम्म।
तो ये वो पांच tawaif हैं, इसमें पांच तवाइफों की कहानी है।
पांच tawaif.
तो जिन्होंने इस पक्ष को लिया है और उनके बारे में जो लिखने का कारण भी था वो यही था कि इनकी कहानियां छुपाई गई, समाज इनके जो योगदान था हमारे इतिहास में उसको मानने को तैयार नहीं है, या इनका जो संस्कृति में योगदान था उसको मान नहीं रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो अब जैसे हमारे यहाँ तो खैर जो tawaif है ये सामान्य रूप से ना तो बहुत फेमस रही है, जैसे गौहर जान थी या क्या कहते हैं और भी बहुत सारी रही हैं, सबके नाम तो जैसे जहुरन थी तो और भी है।
हम्म। हम्म।
तो लेकिन इन पांच को क्यों लिया है? क्योंकि ये देशभक्त थे, इन्होंने देश के लिए अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े रहते हुए अपने को स्थापित किया और उनमें से कुछ ने बलिदान भी दिया।
हम्म। तो अजी जान बाई के बारे में बताइए।
तो हम अब अजीजन बाई पे आते हैं।
हाँ।
तो अजीजन बाई का देखिए, वो जिस समय वो आई है उस समय देश एक नए दौर से गुजर रहा है। क्यों? क्योंकि अठारह सौ छप्पन में जो अंग्रेजों ने अवध पे कब्जा कर लिया, ये लखनऊ में पैदा हुई, अपनी माता के साथ रहती थी, और उससे जब अठारह सौ छप्पन से शायद आठ, आठ या नौ साल पहले ये कानपुर आ गई, उनकी माता की डेथ हो गई थी और इनको लगा कि यहाँ पे अवध में अब ज़्यादा चांस नहीं है क्योंकि अंग्रेजों का कब्जा हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब अंग्रेजों का, तो हमें एक अंग्रेजों की कहानी जरूर जाननी चाहिए, तभी हम थोड़ा सभी तवायफों को थोड़ा समझ पाएंगे।
हम्म।
जब शुरू में यहाँ पे जितने भी जो विदेशी यूरोपियन जो व्यापारी आए, चाहे वो डच थे, फ्रांसीसी थे, इंग्लिश थे, जो भी थे, ये सब आए तो उस समय स्टीमशिप नहीं थे, मतलब पानी से खेने वाले जहाज थे, चप्पू चला के आते थे।
चप्पू चला के आया करते थे।
तो चप्पू चला के आते थे तो उनको यूरोप से यहाँ पे आने लगभग अट्ठाईस दिन लगते थे, जैसे इंग्लैंड से यहाँ आने में अट्ठाईस दिन लगते थे।
हम्म हम्म।
तो इसलिए वो लोग महिलाओं को नहीं लाते थे, अपने परिवार को नहीं लाते थे, क्योंकि वो महंगा भी पड़ता था और समय बहुत लगता था, क्योंकि समुद्री यात्रा बहुत वैसे बहुत मतलब भयंकर हो सकती है महिलाओं के लिए, क्योंकि उल्टियाँ आएंगी, इस तरह की बीमारियां पड़ेंगी, वो सब।
हाँ। हम्म।
और क्योंकि उस समय जहाज भी इतने बड़े नहीं थे, सारी सुविधाएं नहीं थी।
हम्म।
तो जो ये यूरोपियन लोग आए यहाँ पे, इनको अब महिलाएं उनके साथ है नहीं, खाली पुरुष पुरुष हैं, तो इनको मनोरंजन के साधन चाहिए। अब मनोरंजन के साधन के लिए उनको एक जो सोर्स मिली वो थी tawaif है। अब वो तवाइफों के बाद जाना शुरू किया। तो देखिए, जब तक स्टीमशिप आया करीब 1820 से 25 के बीच में, इस समय से पहले जितने भी यूरोपियन आए वो उन्होंने तवाइफों के कल्चर को उनको अच्छी तरह से उन्होंने देखा है, उनके साथ संबंध बनाए, उनके साथ शादियां की है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब जब स्टीम, और वो बहुत सम्मान करते थे, इवन जो यहाँ पे कुछ जो महिलाएं भी आती थी, यूरोपियन आई थी, वो भी तवाइफों के जो कार्यक्रम थे उनको देखने जाती थी, और वो उनकी जो संस्कृति है, जो उनका रहन सहन है, लाइफ स्टाइल है, उसका सम्मान करते थे।
हम्म। हम्म।
मतलब वो इतनी पॉपुलर थी कि यूरोप में जो माचिस के डिब्बे पे तवाइफों की फोटो थी,
हम्म।
तो वो सब कहानियां भी हैं, तो वो इतनी पॉपुलर होती थी।
हम्म।
और अब क्या हुआ कि जब स्टीमशिप पे आ गए, स्टीमशिप आने के बाद में क्या हुआ कि जो परिवारों का आना आसान हो गया।
फैमिलीज़ को लेके आने लगे। हम्म।
अब परिवारों का आसान आना आसान हो गया तो विक्टोरिया माइंडसेट भी आ गया साथ में।
हम्म।
विक्टोरिया माइंडसेट क्या है कि एक महिला नहीं चाहती कि मेरा पति किसी और दूसरे महिला से किसी तरह से जुड़े, ठीक है।
हम्म।
अब इसके साथ भी अब क्या हुआ, जो यूरोपियन लोग थे वो इन तवाइफों से थोड़ा दूर जाने लगे।
हम्म।
अब वो दूर जाने लगे तो अब और समस्याएं आई कि तवाइफों की इनकम कम हो रही है।
हम्म।
पहले नवाब थे, राजा थे, फिर नवाब हुए, अब वो नवाब के बाद अंग्रेज आए, अब अंग्रेज भी दूर हो गए।
हम्म।
अब इनके बाद जो बचे हैं वो या तो जमींदार है, और जमींदार तो केवल कुछ ही जगह पे है,
हम्म। हम्म।
लेकिन और उनकी भी इनकम जो है वो परमानेंट सेटलमेंट जो आ रहा है कानून, जिसमें कि चाहे परेशानी क्या हो रही है, किसान है, उसके बाद जो लैंड है जितनी, वो परमानेंट सेटलमेंट के अंग्रेजों ने लागू किया परमानेंट सेटलमेंट।
हम्म।
उसमें क्या है कि लगभग फिफ्टी परसेंट लगान देना है, फिफ्टी परसेंट लगान देना है, चाहे बाढ़ आए, चाहे आग लग जाए, सूखा पड़े, कुछ भी हो, उसमें कोई उसे छूट नहीं है।
हम्म।
अब वो कोई छूट नहीं है तो जो किसान है वो परेशान, किसान जो लगान दे हैं जमींदार को जमीन, किसान अब रिसिस्ट कर रहे हैं कि भाई मैं कहाँ से दूं, मेरे पास है नहीं पैसे, तो जमींदार परेशान, तो सबकी जो इकोनॉमी है वो डाउन हो गई है।
हम्म। हम्म।
साथ में जो क्राफ्ट्समैन है, देखिए समाज में चेंज है उसको स्टडी करना तवाइफों को समझने के लिए बहुत जरूरी है कि हमारे समाज में उस समय क्या परिवर्तन आ रहा है अजीजन बाई के समय।
हम्म। हम्म।
और जो क्राफ्ट्समैन है, मतलब जो हमारे जैसे वो जो कपड़ा बनाने वाले कारीगर हैं, जो जूते बनाने वाले हैं, जो दूसरी लकड़ी का सामान बनाने वाले हैं, ये सब कारीगर, इनके जो कॉटेज इंडस्ट्री चल रही है देश में।
हम्म।
अब अंग्रेज लोग क्या कर रहे हैं, यूरोपियन क्या कर रहे हैं, यहाँ से कच्चा माल लेके जा रहे हैं और मशीनों से बना साफ सुथरा ला रहे हैं सामान।
हम्म। हम्म।
अब उस सामान की एक विशेषता है कि खादी का जो हाथ से बना कपड़ा है वो इतना सुंदर भी नहीं है और महंगा है, और वहां से जो कपड़ा आ रहा है वो दिखने में अच्छा है, ज्यादा चलता है और सस्ता है।
हम्म। सस्ता है। हम्म।
तो यही बात हर चीज पे लागू हो रही है।
हम्म।
तो यहाँ के क्राफ्ट्समैन, यहाँ के जो किसान, जो जमींदार, जो दूसरे लोग हैं, इन ये सब बेरोजगार हो गए हैं।
फार्मर्स। हम्म।
अब वो बेरोजगार हो रहे हैं तो इनके पास रोजगार का क्या साधन है जी, आजीविका चलाने का क्या साधन है? वो साधन है कंपनी की नौकरी करना। तो इसलिए वो East India Company, Dutch Dutch East India Company वगैरह वगैरह का मतलब वो
हाँ, उनका फैलाव चालू हुआ।
वो उनके पास सर्विस कर रहे हैं और उसमें जो मेन जो नौकरी है वो सिपाहियों की है, बाकी तो क्लर्क वलर्क उनको चाहिए, वो सब काम कर ही रहे हैं वो।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब समाज में देखिए कितना बड़ा चेंज आ गया है। अब जो तवाइफें हैं इनकी इनकम अब किस पे आधारित हो गई? अफसरों पे नहीं है, अब वो सिपाहियों पे, क्योंकि जो भारतीय जो देशी सिपाही है वो नॉर्मली सिपाही रिटायर हो जाते थे, उसमें से कोई कांस्टेबल बन जाएगा, कांस्टेबल से ऊपर अगर कोई होगा तो सूबेदार बन जाएगा, सूबेदार से ऊपर कोई नहीं बनेगा, क्योंकि अधिकारी तो बनेगा ही नहीं।
हम्म। हम्म। जेलर बन जाएगा, सूबेदार। सु हम्म। हम्म। नहीं, मेरे परदादा जेलर थे।
नहीं, वो जेलर थे, वो आ, मतलब क्या कहते हैं असिस्टेंट जेलर रहे होंगे, मेन जेलर तो अंग्रेजी थे सब जगह।
<laughs> पता नहीं तब मैं जेलर था इतना पता है।
हाँ, वो जेलर कहते थे, वो ठीक है।
हम्म।
तो जैसे आज भी आप देखोगे एक जो हेड कांस्टेबल होता है उसको दीवान जी दीवान जी कहते हैं, तो वो दीवान तो एक बड़ी चीज, बड़ा पद था उस समय।
हम्म। हम्म।
तो वो ऐसे एक उपनाम समाज में पैदा हो गए हैं, तो उसको मतलब लिटरली सेंस में नहीं लेना चाहिए, उसको समझने की कोशिश करनी चाहिए।
हाँ, मे बी। हम्म। हम्म।
तो अभी समाज में चेंज आ रहा है कि अब जो तवाइफों के पास जो इनकम के साधन है वो निचले तबके के लोगों के पास है, वो आ रहे हैं, सिपाही आ रहे हैं और ऐसे लोग आ रहे हैं अब इनके पास, तो इनकी इनकम घट गई है।
सैनिकों के। हम्म। हम्म।
अब इनकम घट गई है, साथ में अब अंग्रेज क्योंकि उनके परिवार आने के बाद में उनका कनेक्शन खत्म हो गया है, तो इनसे उनकी जो आत्मीय संबंध थे, जो साइकोलॉजिकल जो संबंध थे, वो समाप्त हो गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो इनको एक रूलर के रूप में देख रहे हैं,
हम्म।
अब कि हम शासक हैं, ये हमारे शासित हैं, हम इनके साथ, इनके लिए हम कानून बनाएंगे। अब वो कानून बनाएंगे तो अब दो एक मेन चीज आ गई, इतनी बेरोजगारी फैलने के बाद में बहुत सारी महिलाएं मजबूर हैं, या कोई महिला जो है सब वो, वो प्यार में मतलब धोखा खा गई, या उसका पति मर गया है, उसका घर वालों ने निकाल दिया है, ऐसे बहुत सारे केसेस, वो सब प्रोफेशन पकड़ेंगी कोई ना कोई, तो वो तवायफें बन रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो क्योंकि गायन में या नृत्य में वो इतनी प्रोफेशन नहीं है तो वो सेक्स
तो मतलब फिर वही जो अपना अठारह का जो आपका हुआ उसे फिर अजीजन बाई इसीलिए फिर होती होंगी।
मैं बता रहा हूँ थोड़ा सा अब मैं आ गया उस लाइन पे लगभग पूरा हो गया।
जी। हाँ, नहीं, नहीं। हाँ। जी, जी।
तो अब हो गया तो अब उनकी इनकम नहीं है क्योंकि उनके पास जो इनकम है वो सिपाही वगैरह है।
हम्म। हम्म।
सिपाही को मिलते दो तीन चार रुपए तनख्वाह मिलती है उसको तो वो उसमें क्या देगा?
हम्म।
पहले सेठ आता था ऐसे।
हम मोटा पैसा देता था।
तो इसलिए जितनी भी tawaif हैं उस समय की वो वो सब डिससेटिस्फाइड है। अब डिससेटिस्फाइड है सिस्टम के विरुद्ध।
हम्म।
सिस्टम कौन है?
अंग्रेज़।
कंपनी सरकार।
हम्म।
ठीक है? तो इसलिए तो अजीजन बाई उनमें से एक थी।
हम्म।
अब वो tawaif तो के tawaif हुए लोग आते हैं। उसमें कुछ अंग्रेज़ भी आते हैं कुछ वो भी आते हैं क्योंकि कुछ भी हो तो एंटरटेनमेंट के लोग आते ही हैं।
हम्म। हम्म।
जो देशी सिपाही भी आते हैं अंग्रेज़ भी आते हैं। तो अजीजन बाई अपने कोठे को इस तरह से मैनेज करती थी।
हम्म।
तो उसने कानपुर में आके अपना कोठा ले लिया।
हम्म।
कोठा ले लिया तो उसका अपना सिस्टम उसने पूरा बनाया और क्योंकि सुंदर थी अभी युवा थी बिल्कुल जवान थी तो जल्दी पॉपुलर हो गई।
हम्म।
अब पॉपुलर हो गई तो अब कोठे में जो आएँगे वो लोग आपस में बातें भी करेंगे तो इंफॉर्मेशन मिलती है जासूसी होती है।
हम्म।
अब वो जासूसी वहाँ पे शुरू हो गई। अब वो जासूसी किसे ही तो पास होनी है। इधर जो नाना साहब हैं वो असंतुष्ट है। क्यों? क्योंकि उनकी पेंशन समाप्त कर दी गई है अंग्रेज़ों ने।
हम्म।
अब वो घूम रहे हैं, मेरठ घूम रहे हैं, मथुरा जा रहे हैं, दिल्ली घूम रहे हैं और वो अपने लिए एक क्रांति का, क्रांति के लिए, क्रांति करने के लिए एक नेटवर्क बनाने की कोशिश कर रहे हैं।
हम्म। अपना नेटवर्किंग। हम्म।
ठीक है? और उनको सूचनाओं के जितने भी साधन हैं, क्योंकि देखिए जो जो हमारे जासूस हैं, उनका मेन काम बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है किसी भी युद्ध में। तो वो ढूंढ रहे हैं कहाँ से हमें खबरें मिलेंगी तो यहाँ से उनको खबर मिल रही है।
हम्म।
और जो अजीजन बाई है, इनके एक प्रेमी थे, उनका नाम था शमसुद्दीन।
हम्म। हम्म।
अब वो शमसुद्दीन आए मेनली तो इसीलिए आए थे सूचना के लिए, लेकिन वो दोनों में आपस में एक दूसरा आकर्षण पैदा हो गया, दोनों में प्यार हो गया।
हम्म। हम्म।
अब वो शमसुद्दीन ने इनको मतलब बंदूक चलाना भी सिखाया, घुड़सवारी भी सिखाई उनको, अजीजन बाई को, और इस तरह से दोनों का चलता रहा। दोनों ने शादी करना चाहती थी अजीजन बाई, तो शमसुद्दीन ने ये कहा कि भाई देश आज़ाद हो जाएगा और कुछ दिनों की बात है, क्योंकि वास्तव में 31 मई अठारह सत्तावन तारीख मिली हुई थी कि इस दिन क्रांति पूरे देश में एक साथ होनी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो हो गई 10 मई को, तो उसकी कहानी एक अलग है। वो जो आ, मेरी स्वामी दयानंद पे पुस्तक है उस पर वो है कि वो 10 मई को क्यों हुई, इकतीस को क्यों नहीं हुई, उसमें वो इसी बात पे है।
हम्म।
तो अभी क्या हो गया कि लड़ाई शुरू हो गई, क्योंकि पहले दस मई से शुरू हुई तो कानपुर में आ गई।
हम्म।
कानपुर में जो है जुलाई के जून के आखिर में वहाँ पे मतलब अग्नि फैलनी शुरू हो गई।
शुरू हो गई थी। हम्म।
अच्छा अब अग्नि फैलनी शुरू हो गई, मेनली जून में पहली लड़ाई हुई वहाँ पे। तो उसमें क्या हुआ, शमसुद्दीन की डेथ हो गई। पहले ही लड़ाई, जो पहले दिन ही लड़ाई में वो बम का गोला आके लगा शायद।
हम्म।
तो लोगों को पता था कि ये तो अजीजन के लवर हैं, तो अजीजन के लवर हैं तो फिर अजीजन बाई को बुलाया गया।
हम्म।
तो वो रोई नहीं, और वो रोई नहीं और बल्कि वो उनके मेडल उतार के यूनिफॉर्म से और चली गई।
हम्म।
मेडल और जो जितने भी बैजेस वगैरह होते हैं वो सब। और वो कुछ देर बाद ही सिपाही की ड्रेस में घोड़े पर सवार होकर आ गई और रिवॉल्वर भी लगा रखा है, ब्रेसो रिवॉल्वर्स भी है उसके पास।
हम्म। हम्म।
और उसका वर्णन बहुत लोगों ने अपनी डायरी वगैरह में किया है, अपनी किताबों में किया है अंग्रेजों ने, उसको देखा है। तो इस तरह से अब वो खुद पड़ी खुद संग्राम में।
हम्म।
तो उसका देखिए, अब उसके जो अपने जो साथी tawaif हैं, जो दूसरे कोटों की tawaif हैं, उनको लेकर उसने मस्तानी टोली बनाई।
हम्म।
अब वो मस्तानी टोली है वो सिपाहियों की सेवा कर रही है। देखिए तोपें तो नहीं चला सकती हैं वो, क्योंकि उनको ट्रेनिंग भी तो चाहिए।
हम्म। हम्म।
मस्कट से नहीं चला सकती हैं क्योंकि उसके लिए ट्रेनिंग चाहिए उनको, क्योंकि एक दो फायर करने से तो कोई आदमी ट्रेन नहीं हो जाता।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो सेवा कर रहे हैं, वो उनके खाने की सेवा कर रही हैं, कोई घायल उसकी सेवा कर रही है, उनका मनोरंजन कर रही है वहाँ पे फ्रंट पे, जहाँ पे गोले बरस रहे हैं उसके बीच में वो काम कर रही है वहाँ पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कितना बड़ा बलिदान है उसका।
चलो जैसे कि कहते हैं कि जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनको एक ताम्रपत्र दिया जाता था देश आज़ाद होने के बाद कि आप फ्रीडम फाइटर थे, आपने फ्रीडम मूवमेंट में, या आप लिस्ट भी देखेंगे तो सारे फ्रीडम फाइटर्स की लिस्ट मिल जाती है। तो अजीजन बाई या और जो पांच जो आपने तवायफों की बात की, इनके नाम उस लिस्ट में है?
नहीं है। उसका कारण है कि जो समाज है वो इनके योगदान को स्वीकार करने को तैयार ही नहीं है।
नहीं। हम्म।
अब हुआ क्या है कि अधिकतर अजीजन बाई का एक्सेप्शन है, जो जैसे धर्मन बीबी है एक उदाहरण, तो इनके साथ जो नाम जुड़ा हुआ है वो इतने बड़े व्यक्ति का बड़ा जुड़ा हुआ है कि लोग इन दोनों को जोड़ेंगे ही नहीं कभी, कभी एक साथ लेना ही नहीं चाहेंगे कि धर्मन बीबी बाबू वीर कुंवर सिंह के साथ।
हम्म। हम्म।
वीर कुंवर सिंह बहुत महान व्यक्ति है, महान देशभक्त है, महान योद्धा है अठारह सत्तावन के।
हम्म।
लेकिन कोई भी, मैंने जगदीशपुर में, आरा में, पटना में और इसके बीच में जितने एरिया है, बक्सर में भी मैंने छानबीन की है मैंने, तो कोई भी लोग धर्मन के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं, छुपा रहे हैं, बता नहीं रहे हैं।
हम्म।
वहां पे प्रमाण है कि मस्जिद है, वो कह रहे हैं कि हाँ वीर कुंवर सिंह ने बनाई है धर्मन बीवी के लिए, आरा में बनाई है,
हम्म।
लेकिन कोई ये बताने को तैयार नहीं है कि ये धर्मन बीवी का, इस मस्जिद का नाम धर्मन बीवी क्यों पड़ा, धर्मन मस्जिद क्यों पड़ा।
हम्म।
तो क्या उनके योगदान को छुपाया जा रहा है? वही बात सबके साथ है कि
शायद हमारे podcast के थ्रू हम वो योगदान लोगों तक पहुंचा सके।
जी बिल्कुल, इसीलिए क्योंकि ये इसे पुस्तक लिखने का जो मेन उद्देश्य था वो यही था कि एक कि हमारे इतिहास में जो महिलाओं का जो योगदान है उसको बहुत इनविजिबलाइज कर दिया गया है, छुपा दिया गया है।
हम्म। हम्म।
चाहे अब जब कुछ नाम को छोड़ दीजिए, जैसे रानी लक्ष्मीबाई है या सरोजिनी नायडू है, कुछ नाम है केवल, केवल गिनती पे आप गिन सकते हैं, उनका तो योगदान हमें पता है।
गिनती पे गिन सकते। हम्म।
इसके अलावा जो हजारों लाखों और महिलाएं हैं जिन्होंने अठारह सत्तावन में भी काम किया है, इसके बाद में स्वाधीनता संग्राम में पूरे में काम किया है, जो उन्होंने क्रांतिकारियों के साथ में काम किया है, उन जैसे सुभाष चंद्र बोस के साथ में जो लक्ष्मी थी, उनको लोग नहीं जानते हैं।
हम्म। नहीं जानते।
तो क्यों नहीं जानते हैं? दुर्गाबाई को नहीं जानते हैं, जो जिनके पति ने इतना बड़ा बलिदान दिया है और वो खुद मतलब इतना अपना जोखिम लेके वो भगत सिंह को वहां से लाहौर से भगाने कलकत्ता गई।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप ये देखिए, इन सबको हम लोग नहीं जानते हैं। तो महिलाओं का जो योगदान है उसको समाज में, इतिहास में छुपाया गया है।
हम्म। हम्म।
और ये tawaif जब की बात आएगी तो, तो लोग तो बिल्कुल उसे नाम नहीं लेना चाहते हैं, अंदर खाने में खुश होंगे।
बिल्कुल। तो ऐसी <laughs> तो ऐसी जो हमारी एक और आपने इसमें जिक्र किया है, हुस्ना बाई, अगर आप इनके बारे में थोड़ा बता सकें।
<laughs> हाँ देखो, अगर
मैं एक करके सारा जो मेन पांच जो आपने तवायफों के नाम लिए, मैं उनके बारे में जानना चाहता हूँ ताकि ऑडियंस उनके बारे में जान सके, ताकि वो डिटेल में तो ऑब्वियसली आप किताब लेके पढ़ सकते हैं, पर एक समरी भाई कौन थी और उन्होंने क्या किया हमारे देश के लिए।
जी देखिए, हुस्ना बाई एक लिटरेचर थी, साहित्यकार थी, और इनकी जो लेखनी है, जो राइटिंग है, उसे मैनली कहा गया।
हम्म। हम्म।
और इनका जो कंपैरिजन है वो देश की क्लासिकल, मतलब उच्च क्लासिकल जो श्रेणी की जो सिंगर्स थी उनमें किया जाता है।
हम्म।
tawaif थी और अकेली tawaif ट्रेडिशंस थी, बाकी जो दूसरे नाम है वो सब है, किताबें हैं सभी।
हम्म। हम्म।
तो ये उस लेवल की थी। अब इनके साथ समस्या क्या है, देखिए कि जो उस समय आर्य समाज है और दूसरे जो संगठन है, इवन कांग्रेस भी है, वो चाह रही है वो कि ये फॉलन वुमेन है और इनको समाज की नज़रों से छुपा दिया जाए।
हम्म।
वो चाहते हैं कि इनको यहाँ से हटा दिया जाए।
हम्म।
अब अधिकतर जो लोग हैं वो इनको पुनः स्थापित नहीं करना चाह रहे थे। मतलब वो कायदे में क्या है कि यदि आप उनको चाहते हैं कि tawaif अपना काम धंधा बंद कर दे, तो उसको आप एक अल्टरनेटिव तो देंगे ना, उसकी आजीविका कैसे चलेगी, रोजी रोटी कैसे चलेगी उसकी, लेकिन वो नहीं कर रहे हैं।
हम्म। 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 सर, इस इस पॉइंट पे मैं आपको रोकना चाहूंगा। मैं जब अपनी रिसर्च कर रहा था आपसे podcast करने के लिए, तो इसमें एक बहुत बड़ा जिक्र आता है महात्मा गांधी का।
कि महात्मा गांधी ने भी तवायफों के लिए कुछ नहीं किया। जब उनको बताया गया कि tawaif जो है वो देश के स्वतंत्रता संग्राम में शामिल होना चाहती हैं, तो महात्मा गांधी ने बोला कि ये सब कुछ छोड़ के चरखा चलाए। और ये कहने पे कि चरखा तो चला लेंगी पर वो अपना जीविका कैसे चलाएँगी, उस पर महात्मा गांधी का कोई विचार नहीं था। और ना ही महात्मा गांधी ने tawaif जो कि स्वतंत्रता संग्राम में पार्ट लेना चाहती थी या फिर देश के लिए कुछ करना चाहती थी, उनको एक एक्टिव मेंबर की तरह अपने साथ शामिल नहीं किया। इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? मतलब ये मेरी रिसर्च है जो मुझे मिली हर जगह, इसके बारे में थोड़ा अगर
गांधी जी हमारे देश के एक बहुत महान नेता है। अब वो चीज़ों को अपने एक अलग पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। वो पर्सपेक्टिव क्या है कि वो चाहते हैं कि देश में जो नैतिकता है, मोरालिटी है, वो बने। तो इसलिए लेकिन साथ ही वो चाह रहे हैं कि जो लोग इसमें फंसे हुए हैं, जो क्योंकि मेनली क्या है कि उस समय जो लोग tawaif और वेश्या में अंतर नहीं कर रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा अंतर है।
हम्म। हम्म।
जो tawaif है वो हमारी संस्कृति की द्योतक है, संस्कृति का सिग्निफाई करती है।
पार्ट है। हम्म।
और जो एक वेश्या है वो बेसिकली एक सेक्स वर्कर है। दोनों में बहुत अंतर है।
हम्म। हम्म।
हुस्ना बाई सेक्स वर्कर नहीं है, अजीजन बाई सेक्स वर्कर नहीं है।
हम्म हम्म।
इसको हमें समझना हो चाहिए।
बिल्कुल।
तो अब क्या हो रहा है कि जो गांधी जी है वो चाह रहे हैं कि समाज का उत्थान होना चाहिए, समाज में जो महिलाएं हैं इनका सुधार होना चाहिए। और वो उनका एक जो सिंपल कंसेप्ट है, लोग गांधी जी के साथ क्यों जुड़े, वो सिंपल कंसेप्ट है उनका कि लोगों को ऐसा काम बताओ करने के लिए जिससे वो अपने को समझे कि हम स्वाधीनता के संग्राम में भाग ले रहे हैं।
हम्म।
जैसे पिकेटिंग करना, पिकेटिंग में क्या था कि वो चार पांच छह लोग खड़े हो जाएंगे, या तो जैसे tawaif के कोठे पे खड़े हो गए, या शराब की दुकान के सामने खड़े हो गए, या उस दुकान के सामने खड़े हो गए जहाँ अंग्रेजी चीजें बच रही हैं, बिक रही हैं।
हम्म।
और वो लोगों जो वहां पे ग्राहक आएंगे उनको कहेंगे कि आप भाई आप ये मत खरीदो, देसी चीजें खरीदो।
हम्म।
तो उनका जो सिंपल था कि यार दस आदमी खड़ा हो गया, एक क्या कहते हैं झंडा लेकर, और वो घूमेंगे और भारत माता की जय के नारे लगाएंगे, बस सिंपल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उनका जो देशभक्ति का जो कंसेप्ट है आम लोगों के लिए, और आम लोगों को बहुत आसान लगता है कि कुछ नहीं करना है, केवल चार नारे लगा देने से हम देशभक्त बन जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो लोग खुशी खुशी गाँवों में हर जगह कर रहे हैं ये काम, और इसीलिए वो पूरे देश में तुरंत फैल गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो तवाइफों के खिलाफ भी ये काम हो रहा है।
हम्म।
तो अब वो तवाइफों के तो तवाइफों उससे खुद उत्साहित हो गए कि हाँ, कि हमें भी देशभक्ति में भाग लेना चाहिए। अब जो हुस्ना बाई है जिसकी हम बात कर रहे हैं, इन्होंने अब ये चाह रही है कि हम देश में, देश के लिए काम करें।
हम्म। हम्म।
अब वो देश के लिए काम करें तो किस तरह से करें, तो वो गांधी जी से संपर्क करती है। गांधी जी बनारस आए थे घूमने, मतलब दौरा करने, और ये जो हुस्नाबाई है अपनी साथियों के साथ मिलती है उनसे, तो गांधी जी कहते हैं ये काम छोड़ दो।
हम्म।
तो फिर क्या करें? तो वो कहते हैं कि आप धार्मिक गाने गाओ, देशभक्ति के गीत गाओ, तो कौन सुनेगा हमारे मुँह से? आप चरखा चलाओ तो हमारे आजीविका कैसे चलेगी?
हम्म।
अब वो जितनी तवाइफें हैं वो सब एकत्र होती हैं, तो एकत्र होके सब डिस्कस करती हैं। डिस्कस करने के बाद काशी tawaif संघ या काशी tawaif सभा वो बना, बनाई जाती है। अब वो इस काम को कर रही हैं और उसमें मतलब आगे बढ़ रही हैं, लेकिन अब वो जो प्रिजुडिस है समाज का, जो उनको चाहता जो है कि ये पर्दे के बीच रहे,
हम्म।
वो समाप्त हो जाए, उनका पुनर्स्थापन ना हो, उनको और कोई अल्टरनेटिव ना मिले, इसका प्रयास नहीं कर रहा है, कोई भी नहीं कर रहा, ना कांग्रेस कर रही है, ना आर्य समाज कर रहा है, ना और कोई कर रहा
क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि tawaif या सेक्स वर्कर जो भी है, एक ऐसा तबका है जिसको सामने से तो हर आदमी ये कहता है कि इनका इनको खत्म कर देना चाहिए, और पर्दे के पीछे या अंधेरे में यही कहता है कि इनको चलते देना चाहिए।
है। तो अब देखिए, मैं बताऊँ, बहुत सारे ऐसे संगठन हैं जिन्होंने इनको मतलब इनके लिए आश्रम वगैरह कुछ बना दिए, लेकिन अब वो हुआ क्या कि वो ऐसे जो आश्रम थे या ऐसे जो जगह बनाई गई, वो खुद ही इस चीज के अड्डे बन गए।
हम्म।
तो इसलिए लोग क्या कर रहे थे कि उद्धार के नाम पर इनका अपना हित साध रहे थे कि इससे हमें इनकम होगी, भाई पहले तो ये डाइट लोग कंडक्ट कर रहे थे, अब हमारे थ्रू आएंगे तो हमें डिस्काउंट मिलेगी भी।
शोषण कर रहे। हम्म। अब हम बीच में आ गए। हम्म।
तो
सर ऐसे ही एक अगला नाम आता है इसमें, बेगम समरू का।
तो देखिए, यदि आप 19वीं शताब्दी के शुरू में, इवन 18वीं शताब्दी के लास्ट की 2-3 डिकेड के बारे में अगर आप इतिहास में पढ़ेंगे ना, उत्तर भारत के बारे में, तो बेगम समरू का नाम एक मस्ट है, उसका नाम बहुत ही सम्मान से लिया जाता है।
हम्म।
मैं आपको फिर बता दूं, हाँ वो मैं बताता हूँ।
फर्स्ट स्टेप ऑफ dance कहते हैं।
तो चाहे अजीजन बाई है, चाहे हुस्ना बाई है, चाहे बेगम समरू है, इनका नाम सभी लोग सम्मान से लेते हैं, कोई भी इनको मतलब गिरी हुई नजर से नहीं देखता है।
हम्म। जी।
क्या और किसी का कोई भी रवैया रहो, समाज की बात है, इनके बारे में सब गीत गाते हैं आज भी। जो बेगम समरू का जो जो चर्च है, उसका जो महल है, लोग उसमें आज भी जाते हैं।
हम्म। चर्च क्यों वर्ड यूज किया आपने?
मैं अब उस पर आ जाऊंगा, मैं अभी बताता हूँ।
जी।
तो बेगम समरू का मैं बताता हूँ कि एक मुस्लिम परिवार में उनका जन्म हुआ कोटाना में, मेरठ में ही है कोटाना।
हम्म। हम्म।
तो कोटाना में इनका जन्म हुआ और जन्म होने के बाद जो इनकी माँ को और इस लड़की छोटी थी जब 10-11 साल की, इनको घर से निकाल दिया गया। अब घर से निकाल दिया गया तो ये भूखी अरे थकी हुई वहाँ पे दिल्ली पहुँची, क्योंकि इसकी जो माँ थी पहले tawaif रही थी वो, तो वो एक कोठे के सामने बेहोश हो गई एक तरह से, मतलब निढाल होके सो गई वहीं पर ही।
हम्म।
तो सुबह वो एक कोठा था जो उसकी tawaif थी, जो चौधराइन थी, वो बूढ़ी हो चुकी थी, तो उसने लड़की को देखा तो उसे प्रॉमिसिंग लगी, तो उसने इन दोनों को अपने पास रख लिया और इसको ट्रेनिंग दी।
हम्म।
ट्रेनिंग के बाद में अब वो चाहती है कि इसका कोई पैटर्न मिल जाए।
हम्म।
अब वो पैटर्न जब मिल जाएगा तो उसका मतलब यह है कि जो tawaif है, जो चौधराइन है, उसको एक अच्छी खासी रकम मिलेगी।
हम्म।
इसलिए वो एक मोटी असामी ढूंढ रही है। तो मोटी असामी के रूप में
हम्म। असामी में ऑडियंस बता दूं, उस समय ऐसे असामी होते थे जो एक tawaif का पूरा देख रेख करते थे, पैसे से, रहन सहन, कपड़े लत्ते जेवर सबका ध्यान रखने वाला एक पेट्रन कहलाता था।
बिल्कुल जी। तो जो सोमरे, वाल्टर रीनहार्ट सोमरे, वो एक जर्मन वो थे, लड़ाका थे, मर्सीनरी।
हम्म। अच्छा, तो ये सोमरे जो शब्द है ये उनका सरनेम है,
हाँ, वो सोमरे से समरू बनाए।
समरू बना है।
तो अब वो उस समय पहले वो अवध के पास नौकरी कर रहे थे और वहां से वो दिल्ली आ गए थे और दिल्ली में यहाँ से वो जाट राजा मतलब क्या कहते हैं भरतपुर नौकरी करने चले गए।
हम्म।
अपनी उनकी सेना थी अपनी, तो ये लोग क्या पैसे के लड़ते थे।
जी। हम्म।
तो अब वो वहां पे नौकरी करने लगे। अब ये दिल्ली से गुजरे तो दिल्ली में इनका आमना सामना इस लड़की से हुआ और अब उससे शादी कर ली इन्होंने, ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब शादी का तो कंफर्म नहीं है, लेकिन शादी ही मानते हैं उसको, क्योंकि सोमरे की पहले भी एक और मुस्लिम महिला से उनका विवाह हुआ था, उससे एक बच्चा भी था, जफरयाब खान उसका नाम था।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से अब अब क्या हुआ कि क्योंकि बिल्कुल जवान थी, क्योंकि उस समय मुश्किल से बीस बाईस साल की थी जब उनकी शादी हुई, बीस साल की।
हम्म।
तो अब ये गई तो क्योंकि सोमरे को तो रोज ही लड़ाई से ही काम था कि लड़ाका थे।
हम्म। हम्म।
अब लड़ाके थे तो इन्होंने तलवारबाजी सीख ली, घुड़सवारी सीख ली, युद्ध की जो रणनीति है वो सीखी, जो स्ट्रेटेजी है, टैक्टिक्स है वो सीखी।
सारी नीतियां सी। हम्म।
सीखी नहीं, सोमरे को भी टक्कर देने मतलब इतनी प्रोफिशिएंट हो गई वो, और इंडिपेंडेंट युद्ध लड़ाई इन्होंने।
हम्म।
तो अब लेकिन हुआ क्या कि जैसे अब क्योंकि सोमरे की थोड़ी ज्यादा एज थी, तो जब ये तीस एक साल की हुई तो इन्हें भी लगा कि क्या इतना खून ही खून होता है हर जगह, तोपें चल रही हैं, गोले चल रहे हैं, थोड़ा शांति होनी चाहिए जीवन में अब।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा, तो वो फिर वहां से भरतपुर की नौकरी छोड़कर मुगल राजा के पास आ गए। मुगल राजा उस समय मराठों के अंडर में थे, महाजी सिंधिया, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
तो अब उन्होंने इस तरह से उनका ये वो सिस्टम चला, तो उन्होंने कहा कि हमें कुछ जागीर वागीर दे दो, तो हम भी थोड़ा शांति से, आप जब कहोगे लड़ाई में सेना हमारे रहेगी, हम आ जाया करेंगे, नहीं तो अदरवाइज हमें शांति से रहने दो।
हम्म। हम्म।
तो सरधना की जागीर मिल गई।
हम्म।
अब सरधना की जागीर मिल गई, हुआ यह कि वो दो तीन साल के अंदर सोमरे की डेथ हो गई बीमारी से।
हम्म।
अब वो बेगम जफरयाब खान जो है वो थोड़ा मेंटली अनस्टेबल था, जो लड़का था, जो पहली बीवी से।
हम्म। पहली बीवी का लड़का था।
तो इसलिए बेगम समरू उसकी वो शासिका बन गई, रूलर वगैरह, जमींदार जो भी आप कहो, तो जागीरदार वो बन गई।
हम्म।
और क्योंकि जो बेगम समरू थी, इनके मुगल जो राजा था शाह आलम, इसके ऊपर एहसान बहुत थे, तो ये कई बार बचाया और बाद में भी बचाएगी।
हम्म।
अभी अभी आप कुछ मैं आपको कहानी बताऊंगा तो आप थोड़ा चौंक जाओगे कि ऐसा कैसे हुआ।
हम्म।
तो अब इनको वहां पे दिया, यहाँ पे सरधना की जागीर मिल गई।
हम्म।
सरधना की जागीर अब ये शासन करने लग गई। अपनी सेना थी, चार बटालियन थी इनकी, करीब चार से पाँच हजार वो थे, तोपें थी इनके पास, वो सब कुछ था।
हम्म।
तो इस तरह से अब इनका जीवन थोड़ा शांति से बीतने लग गया। और अब शुरू होता है असली टसल। असली टसल में क्या हो रहा था कि जो सरधना है, एक छोटी सी जागीर है, सरधना एरिया मुजफ्फरनगर से लेकर गुड़गांव तक फैला हुआ था, इधर जो आपका बुलंदशहर वगैरह का एरिया उसके अंदर आता था, बिजनौर का भी।
हम्म।
और हो क्या रहा है कि जो तीन बड़ी शक्तियां हैं उस समय देश में, वो सब इनकी सीमा पे है। एक तरफ सिख हैं, वो अपना शासन बढ़ा रहे हैं, क्योंकि उसकी एक ही मतलब जो रंजीत सिंह है वो ताकतवर बनते आ रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इधर अंग्रेज हैं गंगा पार मेरठ की ओर, मेरठ उनके कब्जे में है उस समय।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इधर मुगल है, मुगल है जो मराठों के अंडर में, मतलब मराठा है।
मराठा के अंदर। हम्म।
तो तीनों के बीच में घिरी हुई है और तीनों से इसको अपनी बचानी भी है और तीनों से लड़के ये जीत सकती नहीं, इसको पता है।
हम्म।
तो इसको आप ऐसे उनको बिजी रखना है, डिप्लोमेसी भी खेलनी है और सब वो कुछ करना है वो कर रही है, लेकिन अपने ही अस्तित्व को पूरी तरह अच्छी तरह बचा के रखी हुई है, ना केवल बचा के रखी हुई है, अपनी प्रजा की भलाई भी देख रही है।
हम्म।
अब मजे की बात, अब आपको मैं थोड़ा बताता हूँ कि जो मुगल शासक है शाह आलम, शाह आलम द्वितीय, अब वो एक कमजोर वो है।
हम्म। हम्म।
अब वो हो क्या रहा है कि एक छोटा सा चीफ, क्या नाम है इसका, गुलाम कादिर, वो रुहेला चीफ है, छोटा सा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। वो लाल किले में
हमला करे।
कब्जा कर देता है, हमला करता है, कब्जा कर लेता है, है?
हम्म।
और कब्जा कर लेता है तो बेगम समरू जाके उसे बचाती है। तो वो जो शाह आलम है इनको अपनी बेटी मानता है। और जो चांदनी चौक में एक महल है, जहाँ पे अभी बैंक ऑफ इंडिया का रीजनल ऑफिस है, वो इनको महल, इनको महल में दान में दे देता है, मतलब गिफ्ट देता है, तोहफे में देता है।
हम्म। हम्म। अच्छा, तोहफे में दे देता है। अच्छा।
अच्छा, कुछ दिन और बीतते हैं, गुलाम कादिर दोबारा से हमला करता है।
हम्म।
इस समय अचानक क्या होता है कि उधर महाजी भी नहीं है यहाँ पे, क्योंकि आपस में मराठों सरदारों के आपस में टसल चल रही है और ये सिखों के साथ बिजी है, हरियाणा क्षेत्र में, और वो पीछे से हमला कर देता है, नागर हमला करता है, शाह आलम को अंधा कर देता है, तो आगे निकाल लेता है।
हम्म। हम्म।
वो तो बड़ा भयंकर सीन है कि वो एक हाथ में मुगल बादशाह की दाढ़ी टक कर रहा है, एक हाथ में उसकी निकाली हुई आंख है उसको उछाल रहा है और चिल्ला रहा है कि पेंटर को बुलाओ, ऐसे मेरी फोटो नहीं बनाओ। उस समय कैमरे तो नहीं थे,
तो फ़ोटो बनाई गई?
अब वो पेंटिंग तो खैर कहीं नहीं मिली मेरे को।
<laughs>
तो तो वो भी बेगम समरू ने बचाया जाके।
हम्म।
तो इस तरह से इनका वो चला है। तो देखिए तीन बड़ी शक्तियों के सामने बेगम समरू ने अपना साम्राज्य है, और ये अंग्रेजों ने भी लिखा है कईयों ने कि वो कि जो बेगम का जो शासन में जितने लोग थे वो ज्यादा प्रॉस्परस थे कंपनी के क्षेत्र से, बल्कि बहुत सारे लोग कंपनी का क्षेत्र छोड़कर सदन में आके बस रहे थे।
हम्म।
इस
मैं ताज्जुब ये कर रहा हूँ कि इतने महान महान लोग, इतने ज़्यादा मतलब मैं क्या बोलूँ इनके मतलब देश के लिए मर मिटने और करने वाले लोग, इनका नाम कहीं इतिहास में है ही नहीं।
खासकर महिलाओं के साथ तो ज्यादा हुआ है।
महिलाओं का कहीं नाम ही नहीं है इनका।
तो
ऐसे अगला नाम जिसमें आता है आपका बेजम बेगम हजरत महल।
हाँ देखिए बेगम हजरत महल भी को प्रॉपर्ली tawaif नहीं कहना चाहिए हमें। क्यों?
हम्म।
क्योंकि जब ये छोटी सी थी, जब ये अवध नवाब के पास आ गई, खरीद लिया।
मैं सोचने वाला था कि इसमें tawaif की लिस्ट में आती नहीं है वैसे एक तरह से।
हाँ एग्जैक्टली नहीं आती है तो, लेकिन क्या थी क्योंकि पास तो वो है, शुरुआत तो वहीं से हुई, सीधा हरम में आ गई, मतलब tawaif बनते ही हरम में आ गई, तो इसलिए एज ए tawaif उन्होंने जिंदगी कुछ जी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब वो आ गई है जो जो नवाब है, इन्होंने अपने महल में रख लिया है। अब अट्ठारह सौ छप्पन में क्या हुआ है कि जो अवध नवाब को अंग्रेजों ने पैक करके कलकत्ता भेज दिया है।
हम्म।
अब वो पीछे
कलकत्ता भेजा गया था कि नेपाल भेजा गया था?
कलकत्ता, नेपाल ये खुद गई थी बाद में, मैं बताता हूँ।
अच्छा। अच्छा, नेपाल ये गई थी। हाँ, ये बाद में नेपाल चली जाती।
हाँ, तो अब हो क्या रहा है कि उस समय क्योंकि लोगों के सेंटिमेंट भड़क रहे हैं, और फिर जो 10 मई अठारह सत्तावन को ये कहानी हो जाती है, तो तो लोग सब उठ खड़े होते हैं, क्योंकि जो अवध के नवाब जो थे वो उसको लोग अपने इज्जत के रूप में देखते थे।
हम्म। हम्म।
और जो अंग्रेजों की जो बंगाल सेना थी, बंगाल आर्मी, बंगाल आर्मी में जो मैक्सिमम लोग थे वो अवध के ही थे,
हम्म।
जैसे मंगल पांडे थे गोरखपुर की बलिया के थे, तो इस तरह से अधिकतर लोग थे।
हम्म।
तो इनके सेंटिमेंट भड़क रहे थे कि हमारे राजा को, क्योंकि राजा उस समय जो क्षेत्रीय जो पहचान थी वो बहुत ज्यादा मजबूत थी लोगों में।
हम्म।
तो अभी लोग भड़क रहे हैं तो वो भड़क रहे हैं तो वो उठ खड़े हुए। तो इसने क्या किया, जो अपना छोटा बेटा था उसको नवाब बना दिया।
हम्म। हम्म।
अभी वो ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा ही है, और उसको नवाब बनाने के बाद में वो खुद शासन कर रही है और जो लड़ाके हैं, जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, उनका अब नेतृत्व कर रही है।
हम्म। हम्म।
उसने उनको वो नवाब बना दिया, अपनी उन्होंने समितियां बनाई, एक वार समिति है, एक जो शासन करने वाली है।
हाँ, लेकिन पर बहुत समय तक ये कर नहीं पाई क्योंकि फिर अंग्रेजों ने इनको
हाँ, वो नहीं कर पाएंगी क्योंकि देखिए अंग्रेजों की, देखिए सबसे बड़ी क्या समस्या है कि अंग्रेजों के पास रेल है, टेलीग्राम है, कम्युनिकेशन के साधन जो है वो अंग्रेजों के कब्जे में है।
अकेली पड़ गई थी। हम्म। हम्म।
और एक क्रांतिकारी को सपोज करिए कि जो एक बरेली का एक क्रांतिकारी है, उसको दिल्ली जाने में कितना समय लगेगा, उसको उन सड़कों का यूज नहीं करना है, उसको नावों का यूज नहीं करना है, वो उसके बाद रेल का यूज नहीं कर सकता, ठीक है।
ये तो सब घोड़े ही थे उस समय, घोड़ों पे।
उधर जो कैम्बेल है, जो जिसको अंग्रेज कमांडर है, वो इंग्लैंड से भी बुला लिया गया है और वो कलकत्ता से इतनी बड़ी वो सेन, सेना लेके, इतने बड़े ज्यादा हथियार लेके पूरी रेलगाड़ी लेके आ जाता है।
हम्म।
तो फर्क है ना कि आ, एक तो व्यक्ति के पास सारी सुविधाएं हैं, जो एक पक्ष है, जो अंग्रेज है, उनके पास सारी, उनके अपने कब्जे में सब कुछ, और ये क्रांतिकारी है, इनको छुप के जाना है हर जगह, उन्होंने छुप के जाना है।
हम्म। हम्म। छुप के जाना, फिर अल्टीमेटली ये नेपाल चली जाती है।
अल्टीमेटली नेपाल, जो क्योंकि अब ये कई बहुत सारी लड़ाई युद्ध हुए हैं।
हाँ।
एक्चुअली अवध में तो इतनी सारे युद्ध हुए हैं जिसकी मिसाल नहीं है।
हम्म।
इतने सारे युद्ध हुए हैं, लाखों लोग मरे हैं।
हम्म।
और एक अवध का ही एक ऐसा क्षेत्र रहा है कि देखिए अंग्रेजों के ऊपर ना वैसे रेप वगैरह के कोई आरोप नहीं है, एक अवध का क्षेत्र है जहां पे इन पे ऐसे आरोप लगे हैं।
हम्म। सर आप ये बात सही कह रहे हैं क्योंकि मैं जो हम मुगल की बात करते हैं तो मुगल शासक जहां भी जिस भी राज्य को जीत लेते थे वहां पर रेप करना, महिलाओं पर शोषण करना सुनने में आता था। लेकिन अंग्रेजों में एक बात खास थी कि ये बातें या तो होती नहीं थी या हो सकता है कि उसको दस्तावेजों में नोट नहीं किया गया है।
नहीं, उसका कारण है, उसका क्या कारण था, एक बहुत बड़ा वो था कि इन्होंने क्या किया, जितने भी कैंटोनमेंट थे उन कैंटोनमेंट्स में इन्होंने जो ये बाजार बनाए थे जहाँ पे tawaif रहती थी।
हम्म। हम्म।
जैसे मेरठ की एक बात है, वहाँ ढोलकी मोहल्ला था, वो कैंट के अंदर ही था।
ढोलकी मोहल्ला, हम्म।
तो वहाँ पे वो चुनी हुई तवायफे उनमें रखा करते थे कैंटोनमेंट में, और इसीलिए जो अधिकतर तवायफे थी, क्योंकि वहाँ पे एक आमदनी का एक नॉर्मल अच्छा जरिया था, क्योंकि सिपाही अक्सर आते थे, अंग्रेज भी आते थे, तो वो जो तवायफे थी वो भी इंटरेस्टेड रहती थी, लेकिन वो चुन चुन के लेते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अब वो क्योंकि नया कानून आ गया था, मैंने आपको कहा जब उनके परिवार आ गए तो उन्होंने अपना सिस्टम पैदा कर लिया, उनका इतना अटैचमेंट नहीं रहा।
हम्म।
अब वो मेनली उनका जो प्योर एंटरटेनमेंट के लिए आ रहे हैं, जो नीचे के सिपाही हैं वो आ रहे हैं।
हम्म।
अब वो सिपाही आ रहे हैं, उनके पास वीडियो हो रही है, वेनल डिजीज हो रही है, तो उस उससे लोग मर रहे हैं, सिपाही मर रहे हैं, तो इसलिए वो इनका मेडिकल एग्जामिनेशन हो रहे हैं।
हम्म। मेडिकल टेस्ट वगैरह
मेडिकल एग्जामिनेशन हो रहे हैं तो उसमें बहुत अच्छी तरह से ग्रुपिंग वगैरह हो रही है, जो बहुत ही डिसरेस्पेक्टफुल है। इस तरह से काम हो रहे हैं, इनके टेस्ट हो रहे हैं वैसे।
तो मैंने मैंने कहीं पढ़ा था कि अंग्रेज़ इस बात का बहुत ख्याल रखते थे कि प्रोस्टिट्यूट या सेक्स वर्कर्स या तवायफों के थ्रू सेक्स की बीमारियाँ नहीं फैलनी चाहिए, इसलिए वो उनका प्रॉपर टेस्ट करवाया करते थे, जाँच करवाया करते थे। और उसके बाद जो मोहल्ले हुआ करते थे, जो तवायफों के मोहल्ले हुआ करते थे, उसमें जो tawaif सेक्सुअली ट्रांसमिटिंग डिजीज फैला सकती थी, उनके घर के बाहर रेड लाइट लगा दी जाती थी, लाल बत्ती लगा दी जाती थी, ताकि जो लोग वहाँ जा रहे हैं उनको पता रहे कि इस वाले कोठे में जाने से बीमारी हो सकती है, फिर भी अगर वो जाते हैं वो उनकी मर्जी है। इसीलिए जो रेड लाइट एरियाज का नाम जो फेमस हुआ वो शायद इसीलिए फेमस हुआ।
हाँ, वो अलग अलग जगह अलग अलग मतलब निशान बनते थे, कहीं कहीं खाली क्रॉस बनते थे, रेड क्रॉस।
हम्म।
और एक्चुअली होता क्या था कि जो जो तरीका था मेडिकल टेस्ट का, जो एक जो डिससेटिस्फेक्शन जो तवायफों में और सेक्स वर्कर्स में फैला था, उसका एक मेन कारण ये भी था कि जिस ढंग से वो टेस्ट होते हैं बहुत ही बेइज्जती से भरे हुए होते थे।
हम्म हम्म।
इस ढंग से उनको ग्रुप किया जाता था। वो ग्रुपिंग के लिए भी खास वो ऐसे लोगों को मतलब रखते थे जो मतलब जिन जो इवन जो तवायफों के लिए भी अपमानजनक था वो, वो सेक्स वर्कर्स के लिए भी अपमानजनक था।
हम्म।
तो वो एक बहुत बड़ी कहानी थी कि जो तवायफे हैं वो उठ खड़ी हुई थी अठारह सत्तावन में, इस ढंग से खड़ी हुई कि मेरठ में उन्होंने जब वो बंदी सिपाहियों को लेके जा रहे थे, उनके जो गार्ड जो सिपाही थे वो भी देशी थे, उनको उन्होंने चूड़ियां उनके मुंह पे मार के कहा था कि तुम लोग तो उठते क्यों नहीं, तुम क्रांति क्यों नहीं करते हैं, तुम लोग नामर्द हो।
हम्म।
तो इतने मतलब जो नगर वधुएं उनको कहा गया इज्जत से तवायफों को, वो नगर वधुएं इस कदर अंग्रेजों के खिलाफ थी कि वो भड़का रही हैं सिपाहियों को।
हम्म। हम्म।
तो वापिस आते हैं बेगम हजरत महल के बाद, तो जो जितने भी कम्युनिकेशन संचार के साधन है, ट्रांसपोर्ट के साधन है, वो सब अंग्रेजों के पास है।
हाँ।
अब वो जो क्रांतिकारी सिपाही हैं लड़ रहे हैं बहुत बेहतरीन तरीके से। अंग्रेजों ने बहुत सारे लोगों की प्रशंसा की है क्योंकि कि यदि कहीं किसी गैरिसन में 2000 देशी सिपाही हैं तो उनमें से एक भी नहीं भागा, सब मर गए।
हम्म। हम्म।
मतलब फाइनल 2000 के 2000 मर गए वहां पे, लेकिन उन्होंने अपना मोर्चा नहीं छोड़ा।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से उनका इस प्रेरणा के साथ उन्होंने लड़ाई लड़ी है।
और वो उसमें बेगम हज़रत महल का अपना हाथ है, क्योंकि वो मोटिवेट कर रही है, मोटिवेशन दे रही है, सबका मोटिवेशन है, मिक्स मोटिवेशन है।
मोटिवेशन तो उन्हीं का था। हम्म। हम्म।
हज़रत महल जो पहली लड़ाई हुई है चिन्हट की, चिन्हट में उसमें बेगम हज़रत महल कोई हाथ नहीं है, वो तो लोग ही लड़े हैं खुद।
हम्म।
वो तो आ, क्या कहते हैं, बेगम हज़रत महल चिन्हट का सुना लड़ाई लड़ी कि लोग इस तरह लड़ रहे हैं, तो उसने सब कुछ काम किया, अपने बेटे को नवाब बनाया और वो वार कमेटी बनाई और एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल बनाई और राज्य अपने हाथ में लिया।
हम्म।
लेकिन समस्याएं तो थी ना, क्योंकि अंग्रेजों के पास संसाधन
संसाधन थे। तो अगला नाम इसमें जो कड़ी में आता है वो है धर्मन बीबी। वैसे आप धर्मन बीबी के बारे में बता चुके हैं, फिर भी अगर एक संक्षिप्त सा थोड़ा सा बताना चाहें।
है। अगर इन सब की कहानियों में से यदि सबसे ज्यादा कोई मुझे आ, मतलब जिसने मेरे को झकझोरा, जिसकी कहानी सुनकर मैं रोया, वो धर्मन बीवी थी।
हम्म।
क्या हो रहा है कि वीर कुंवर सिंह के इनके पैटर्न थे, बहुत बड़ा नाम है, इसीलिए कोई भी इनके बारे में कुछ बताना नहीं चाह रहा था। मुझे कुछ सोर्सेज मिले और मैंने अपनी पत्नी की सहायता, मैं बताता हूँ।
हम्म। वीर कुंवर सिंह कहाँ के कुंवर थे?
बिहार में जगदीशपुर एक आ, मतलब उस समय एक जागीर थी, अभी भी है वो जगदीशपुर, और आरा के जिले के अंदर है वो, तो और उसमें इनकी जागीर थी वीर कुंवर सिंह।
हम्म। हम्म हम्म।
और ये शुरू से ही क्योंकि जमींदार थे तो इन पे टैक्स का बर्डन था, लगान का बर्डन बहुत ज़्यादा था, क्योंकि जमींदार भी परेशान थे, मैंने आपको बताया।
हम्म। हम्म।
और ये बहुत ही दानी और बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर थे, अपने जो जागीर के लोगों की बहुत सेवा करते थे। अब हो क्या रहा है कि किसानों की दुर्दशा देखकर ये खुद परेशान थे और इनकी अपनी लगान इनके पास कम आ रहा है, इनकम कम हो गई और अंग्रेजों को देना है उतना का उतना, तो इन पे लोन चढ़ गया है, तो अब ये परेशान है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब परेशान है तो इन्होंने सेना बनाई है। अब देखिए कितने बहादुर हैं, इस बात का अंदाजा लगाइए कि 1846 में, 1846 में इनकी उम्र क्या है, 70 साल।
हम्म।
70 साल में जब पंजाब, अंग्रेजों और पंजाब सिखों की लड़ाई शुरू हुई, तो अब दो युद्ध हुए, एंग्लो एंग्लो सिख जो वार्स है रंजीत सिंह के मरने के बाद, तो उसमें इन्होंने लगभग दस हजार लोगों की फौज इकट्ठी की है, उसको ट्रेन किया है, हथियार दिए हैं कि तुम लोग जाओ और वहां पे जाके पंजाब में जाके लड़ो सिखों के साथ, सिखों के साथ दो उनका।
हम्म। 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 तरफ से। हम्म।
तो देखो कितने बहादुर है।
हम्म।
लेकिन वो हुआ कि जो ये पूरी योजना थी वो फेल हो गई, क्योंकि वो राज सामने आ गया।
हम्म।
राज सामने आने के कारण अंग्रेजों ने दबा दिया सब कुछ।
हम्म।
लेकिन फिर भी वीर कुंवर सिंह को कुछ नहीं कह पाए वो, इतने मतलब प्रभावशाली थे वो।
प्रभावशाली थे वो।
और उसके बाद में जब अठारह सत्तावन आया तो अब धर्मन बीवी तो इनके पास इनके पैटर्न बने करीब 1832 में,
हम्म।
उस समय अभी लगा लिया अठारह सौ बत्तीस से अठारह सौ छप्पन आ गए सब हो गए।
छप्पन, बीस बाईस साल ज्यादा।
तो इनकी एज अब बढ़ रही है, है ना, उस टाइम पचास पचपन साल के थे, अब ये अस्सी साल के हो गए।
हम्म। हम्म।
तो अब धर्मन बीवी है, वो अपने साल हो गए हैं उसको अपने पैटर्न के साथ, वो माँ बनना चाहती है।
हम्म।
अब वो माँ बनना चाहती है तो बच्चा नहीं हो पा रहा है, तो अब वो क्या चाह रही है कि मैं गोद ले लूँ।
हम्म।
गोद लेना अनलॉफुल है अंग्रेजों के कानून के हिसाब से।
हम्म। हम्म।
अब वो अनलॉफुल है, लेकिन वो ये काम को करना चाहती है, वो बच्चा गोद ले लेती है। बच्चा गोद ले लेती है तो पुलिस वाला नॉक करने आया था, तो वो उन्होंने कहा कि मैं वीर कुंवर सिंह की वो हूँ, तो वो चला जाता है। लेकिन दबाव तो रहेगा ना, दबाव तो रहेगा।
हम्म।
वो बच्ची बीमार हो जाती है और मर जाती है।
हम्म।
बच्ची मर जाती है तो जब वो हकीम, इसकी अपनी तबीयत बिगड़ जाती है, अपनी तबीयत आराम ही रहती थी वो, अपनी तबीयत इसकी बिगड़ जाती है तो वो हकीम को बुलाते हैं।
हम्म।
हकीम तो गुड न्यूज़ देता है कि अरे आप तो खुद माँ बनने वाले हो। अब देखिए स्थिति कि वो अब उसे वही लग रहा है कि जो मेरी बेटी जो मरी है वो वापस आ गई।
अच्छा। हम्म। वापस आ रही है। हम्म।
अब उसे ये नहीं पता था कि उसकी जुड़वा बेटियां होने वाली है।
अच्छा।
ठीक है, अब वो समय के साथ अठारह सत्तावन में जब आरा का युद्ध हुआ, उससे जस्ट पहले ये दो बेटियां हुई।
हम्म।
आरा में लड़ाई हो रही है, आरा में ही रहती है ये, तो ये खुश हो रही है कि वीर कुंवर सिंह यहीं पर है।
हम्म।
और वीर कुंवर सिंह पहले दो युद्ध जीतते हैं, बाद में हार जाते हैं, हार जाते हैं, वहां से वो जगदीशपुर चले जाते हैं। अब जगदीशपुर जाते हैं, वो हार गए तो सुन के परेशान हो जाती है।
हम्म।
तो इसने तो अपनी लड़कियों को मारने के लिए खंजर उठा लिया, जिसके लिए वो मांग कर रही है, इसके लिए वो इतना परेशान हो रही थी कि मेरे बेटियां हो जाए, बेटियां हो जाए, बेटियां हो जाए, वो अपने प्रेमी के लिए जो पैटर्न है उसके लिए वो बच्चे को मारने तक को तैयार है।
बच्चियों को मारेगी?
बच्चियों की वो फ्री हो जाएगी उनसे और अपने पति के साथ, मतलब अपने पैटर्न के साथ जाके मदद कर जा सकती है।
अच्छा। मदद करने के लिए जाएगी। हम्म। देश के देश के लिए वहां खड़े हो जाए।
हाँ, क्योंकि वो खूब लड़ाका थी, वो भी, वो मजबूत कदकाठी की, लंबी ऊंची थी।
हम्म। हम्म।
तो बाकी एक लड़ाई के कारण ही धर्मन बीबी ने मतलब इनकी पैटर्नशिप आई थी।
हम्म हम्म।
ठीक है, अब क्या हुआ कि उसे बताया गया कि धर्मन को कि नहीं वो सुरक्षित है, जगदीशपुर तो उनका अपना इलाका है, वो हार नहीं सकते वहाँ।
हम्म।
क्योंकि जगदीशपुर में एक खास बात है, उस समय तो विशेष थी, आज भी उसके कुछ प्रमाण मिलते हैं कि उन्होंने, उन्हें पता था कि अंग्रेज बहुत ताकतवर हैं और जो उनका किला था, आज भी है वो किले का कुछ का, काफी भाग दिखाया जाता है, तो उसमें एक स्मारक भी बना हुआ है जहाँ पे इनका अपना वो था महल टाइप जो, और उसमें इन्होंने एक किलोमीटर की मतलब अर्ध परिधि में, मतलब इसमें व्यास में, अर्धव्यास में उसमें पेड़ लगा दिए थे चारों तरफ, और बड़े पेड़ लगाते हैं जैसे बरगद के, पीपल के, जामुन के, जो बड़े होते हैं, तने भी जिनके बड़े हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो किस लिए कि जो तोपें ना आ सके अंदर, अंग्रेजों की तोपें ना आ सके।
हम्म।
तो इस तरह से बिल्कुल पास में लगे हुए हैं, आज भी दिखते हैं वो पेड़। उनमें से कुछ तो लोग बहुत पवित्र मानते हैं, जिन जिनमें फांसी दी गई थी उस पर लोग लाल धागा बांधते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो अब वो उन्होंने वो किलेबंदी इस तरह से थी, तो उसको कहा गया धर्मन को, तो वो शांत, थोड़ा शांत हो गई।
हम्म।
लेकिन फिर पता लगता है कि वो वहां से भी हार गए और वो अब कुमे कैमूर चले गए।
हम्म।
कैमूर चले गए तो अब वो और ज़्यादा परेशान है, अब वो सहन नहीं कर पा रही। तो फिर अल्टीमेटली वो दोनों बच्चियों को गोद देती है और अपने पैटर्न के पीछे पीछे चले जाती है, घोड़े घोड़े पे सवार मर्दाना कपड़े सिलवा कर और चली जाती है। और उनके साथ ही वो, अब वो जो कुंवर सिंह है वो अपनी अस्सी साल की आयु है, देखिए उनके, वो लगभग दस महीने तक वो युद्ध के मैदान में रहने वाले हैं।
हम्म। हम्म।
वो पूरा वहां से रेवा जाएंगे और पूरा अवध क्रॉस करते हुए कानपुर होते हुए आजमगढ़ को कब जाएंगे और फिर बलिया से वापस जगदीशपुर आएंगे, जगदीशपुर को जीतेंगे।
हम्म।
और और नहीं नहीं उनके साथ ही वो बांदा में तीसरी चौथी लड़ाई में ये मारी जाती है।
ये उनके साथ रहती है।
एक्चुअली वो वीर कुंवर सिंह को एक्चुअली एक किला को जीतना था, अंग्रेजों का पिट्ठू था वो, और उसमें तोप लगी हुई थी।
अच्छा मारिया। हम्म।
तोप इनको पता नहीं था कि तोप लगी हुई है वहां पे, तो इसीलिए वो आ, क्या कहते हैं, ये जा रहे हैं घोड़े पे सवार होकर चार्ज कर रहे हैं, तो धर्मन के साथ थी, तो उन्होंने देखा कि ये तो तोप है वहां पे, इन्होंने देखी नहीं है, तो वो तोप का उन्होंने देख लिया कि अब वो पीछे से आग लेके मशाल लेके जा रहा है, तो उन्होंने कहा ये तो अब गोला छूटने वाला है, तो ये इन्होंने अपनी उसमें आड़ में ले लिया
हम्म। कवर दे हम्म।
और वो गोला अपने सिर पे ले लिया अपने, तो वो इनका बांदा में बलिदान हो गया।
अच्छा।
ऐसे जो मेरे को मतलब छिटपुट जो कुछ पता लगा वो ये है। तो वो थोड़ा मतलब स्थान की होता है कुछ गड़बड़ हो उसमें, लेकिन वो उनका परिणाम यही हुआ है
अमर लोग थे सर, बहुत ही मतलब सोच से शक्तिशाली, सोच से शक्तिशाली, सोच से बड़े लोग थे।
सौ से। तो
मैं अपने ऑडियंस से वही कहूंगा, जो शुरुआत में मैंने बात की थी इस podcast के शुरुआत में, एक आम की गुठली की कहानी थी कि कैसे वो आम की गुठली मीठा बोलती है अपने आप को, और आज के ज़माने में मैं उसको बोलता था कि तुम गड़ने वाले सोफे हो। जो tawaif है इनकी कहानी भी कुछ ऐसा ही है। अगर आप शुरुआत से देखेंगे, इस पूरे podcast सुन के आप समझ चुके होंगे कि शुरुआत से देखें तो ये नर्तकियां हुआ करती थी, ये देव दासियां हुआ करती थी, जो मीठी थी, जो लोगों के लिए एक सौगात की तरह थी, नृत्य पेश करती थी, संगीत पेश किया करती थी। पर कैसे कैसे उनमें तब्दीलियां आई, उनको इस्तेमाल किया गया, लोगों ने अपने हित के लिए इस्तेमाल किया, और वही तवायफें, देव दासियां कैसे प्रोस्टिट्यूट, सेक्स वर्कर्स और रेड लाइट एरिया में रहने वाली बन गई।
पर उन सब के बीच भी कुछ ऐसी तवायफें थी जिन्होंने अपनी खुद की अंतरात्मा की सुनी, अपने देश के लिए काम किया, अपने लिए काम किया, अपने लोगों के लिए काम किया। ये किताब द Dance To Freedom उन्हीं तवायफों की बात करती है। छोटा-छोटी बात हमने सर के साथ यहाँ डिस्कस करी, सर ने छोटी-छोटी बातें सबके बारे में बताई। आशा करता हूँ आप इस किताब को खरीदेंगे ताकि आप उनके बारे में और डिटेल में जान सकें। ये बनता है हम सबका एक, एक कर्तव्य बनता है कि हम उनके बारे में ही पढ़ें। हमने बड़े-बड़े राजनेताओं के बारे में, बड़े-बड़े देश भक्तों के बारे में पढ़ा है, पर कहीं कोई ऐसे देशभक्त भी थे जिनके बारे में हमने नहीं पढ़ा है, हमने नहीं सुना है। वक्त आ गया है कि हम उनके बारे में भी पढ़ें और उन छोटी-छोटी देशभक्ति की कहानियां जो कहीं किसी कोने में दबी हुई हैं उनको भी लोगों के सामने लेके आया जाए। हमारी आने वाली जनरेशन, हमारे आने वाले बच्चों को भी ये सब कहानियां पता होनी चाहिए। Sir, thank you very much for being on this show. और आपने इतनी इन्फॉर्मेशन दी, मैं शायद बहुत देर से आपसे podcast कर रहा हूँ, आप भी थक गए होंगे बोलते बोलते, पर रियली जो आपने रिसर्च की और बहुत अच्छा काम किया आपने कि ऐसी कहानियों को आप लेके आए सामने जो लोगों को पता होनी चाहिए।
जी, इसका बहुत बहुत धन्यवाद हिमांशु जी। हाँ, सबसे बड़ी जो बात है वो ये कि जो अनसंग हीरोज हैं हमारे, अब वास्तव में देखिए जो मेरी दूसरी पुस्तकें भी हैं, चाहे जैसे प्रताप शिवाजी और छत्रसाली है, इसमें उनके जो अनछुए पहलू हैं उनको मैंने छुआ है। अब जैसे कुछ ऐसे पहलू हैं, जैसे मैंने शिवाजी और प्रताप और छत्रसाल की जो नीतियां हैं इनको कंपेयर किया, तो ऐसे काम वो किसी इतिहासकार ने किए नहीं है, क्योंकि वास्तव में हम तभी जान सकते हैं ना कि इनमें क्या समानताएं थी, क्या विभिन्नताएं थी, क्या किसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट था।
हम्म। किया नहीं, हम्म।
लोग समझते हैं कि जो महाराणा प्रताप का नाम है वो हल्दी घाटी के युद्ध के लिए, ऐसा नहीं है, उनकी नीतियों के कारण है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव नीतियां जो जिसको लोग याद करते हैं।
जी। जी।
तो इसलिए हमें मतलब एक किसी भी व्यक्तित्व को समझने के लिए उसका बेस, उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसकी जो समझ है, उसके जो मन में जो चल रहा है, उसने जो नीतियां बनाई है, वो चाहे रणनीति है चाहे वो राजनीतिक नीति है, चाहे जैसी है, वो उसको समझना बहुत जरूरी है।
हम्म। समाज नीति हो चाहे राजनीति हो,
वो वही चीज जो सब चीजें हैं, नहीं तो युद्ध तो बहुत हुए, बहुत लोग युद्धों को याद नहीं रखते हैं।
जी। हम्म।
अब देखिए सत्रह से इकसठ मैंने जैसे अभी बताया सदाशिव भाव रखे, बहुत कम लोग जानते हैं कि किसके बीच में लड़ाई हुई थी, कैसे हुई थी।
हाँ।
लेकिन महाराणा प्रताप को सब याद रखते हैं। हल्दी घाटी का युद्ध हो गया फेमस, लेकिन वो तो छोटा सा युद्ध था, उसमें तो एक तरफ तीन हजार लोग, एक तरफ पांच हजार लोग थे बस।
हम्म।
लेकिन वो थी महाराणा प्रताप की नीतियां जिसने हमारे देश में महाराणा प्रताप को महाराणा प्रताप बनाया।
महाराणा प्रताप को महाराणा प्रताप बनाया। सर, हमारे शो में ना हमारा एक प्रथा है, जहाँ बुक डांस करते हैं या हम बुक से रिलेटेड कोई छोटी सी एक्टिविटी करते हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे लिए कुछ पेश कर दें।
हाँ, देखिए जो तवायफें थी ये बहुत तरह के गीत गाती थी, जैसे दादरा है एक एग्जाम्पल है, ऐसे जैसे पंजाब से टप्पा चला और उसको पूरे देश में अपनाया गया, तवायफों ने अपनाया।
जी। हम्म।
तो मैं आपको एक टप्पा सुनाता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
गड्डी चल दिए लीकां ते, गड्डी चल दिए लीकां ते, कि अग्गे माहिया नित मिलदा, हुण मिल सी तरीकां ते। तो इस तरह के टप्पे हैं जो बहुत पॉपुलर हुए और और बहुत सारे सिंगर्स ने गाया है। जैसे सरताज ने अभी भी गाया है, घड़ा कूते छड़ आइयां, घड़ा कूते छड़ आइयां, अज दिल खफा खफा माइये नू टोराइयां।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
Thank you.
Thank you, thank you sir.